हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome to let's crack UPSC CSE Hindi. मैं प्रोफेसर सुनील व्यक्ति दिल्ली मुखर्जी नगर से आप सभी का स्वागत करता हूं। The Hindu, the Hindu business line, Indian Express के इंटरलिंकिंग क्वालिटी इंप्रूवमेंट सेशन यानी iqip सेशन में, जिसमें मैं करंट अफेयर्स को इंटरलिंक करता हूं आपके सिलेबस के साथ। और हम लोग करंट अफेयर्स ना पढ़ के यूपीएससी का सिलेबस पढ़ते हैं, ना केवल यूपीएससी का अपितु यूपीएससी के साथ साथ जितने भी स्टेट सिविल सर्विसेज हैं जहां पर यूपीएससी के जैसा सिलेबस है, जैसे महाराष्ट्र पीसीएस, जैसे उत्तर प्रदेश पीसीएस, जैसे उड़ीसा पीसीएस, जहां पर भी यूपीएससी के जैसा सिलेबस है वहां पर संपूर्ण तैयारी आपको यहां से हो जाती है। उन सबका मैं iqip करता हूं। उसके साथ साथ बिहार पीसीएस और अन्य स्टेट पीसीएस का भी पूरा का पूरा कंटेंट मिलता है। बिहार पीसीएस विशेषकर निबंध के लिए जनरल स्टडीज पेपर 1 और 2, इनके लिए आप इस लेक्चर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सभी स्टेट पीएससी को भी ध्यान में रख करके यहां पर तैयारी कराई जाती है। टारगेट यही है आपको यूपीएससी की जर्नी में रैंक लगाना, सिविल सर्विसेज की जर्नी में रैंक लगाना है और उसमें मुझे अपना सहयोग देना है। और चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी जर्नी। और आज है 16 जनवरी, तो आपके सामने देखिए लिखा हुआ है हिंदू का आज कोई भी एडिटोरियल नहीं आया है। मकर संक्रांति पर हिंदू का कोई भी यानी न्यूज़पेपर नहीं छपता, ना हिंदू का बिजनेस लाइन और ना ही इंडियन एक्सप्रेस, यानी हिंदू में छुट्टी होती है। बट इंडियन एक्सप्रेस में हमारे सामने आज 5 एडिटोरियल्स हैं जिसको हम लोग बहुत अच्छे से चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले अमूल पर हम चर्चा करेंगे, बहुत बढ़िया चर्चा होने वाली। इसके अलावा यूपीएससी के लिए एक स्वामी विवेकानंद जी का कोड है, उस पर हम लोग बातचीत करेंगे। इसके साथ साथ भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित इस विषय पर चर्चा करेंगे कि इन्फ्लेशन तो नियंत्रित हो रहा है लेकिन आर्थिक समृद्धि के सामने संकट है, क्या संकट है वो विषय हम बातचीत करेंगे। और उसके साथ साथ माघी मेला क्या होता है प्रीलिम्स के लिए, इसको भी देखेंगे। और ये जो सारी न्यूज है 11 से 15 जनवरी की जो न्यूज रह गई थी जब मैं छुट्टी पे था, तो वो सारी न्यूज भी यहां पर कवर करा दी गई हैं। तो आज हमारा पूरा जो आगे पीछे का बैकलॉग है वो भी पूरा कंप्लीट हो जाएगा। डीप कॉन्सेप्ट टॉक में आज कुछ भी नहीं है बताने के लिए, जो एडिटोरियल में चर्चा में रहा हो। एक छोटा सा विज्ञापन है, शाम को रात को 9:30 बजे डीडी बासु मैं प्रारंभ करने जा रहा हूं। तो जो भी एस्पिरेंट डीडी बासु पढ़ रहे थे या जो नहीं भी पढ़ रहे थे वो यहां पर मेरे साथ 9:30 बजे कनेक्ट हो जाएंगे। आज का पहला टॉपिक है 16 जनवरी का इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन पेज पे यूपीएससी एसेंशियल क्या है। UPSC essential, this quote means, यानी एक कोटेशन दिया गया है, arise awake and stop not till the goal is reached by Swami Vivekananda. इसका मतलब उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक कि लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। तो इस यानी यूपीएससी एसेंशियल जो एक्सप्लेन पेज पे आता है इंडियन एक्सप्रेस के, इसमें इस स्टेटमेंट के बारे में बताया गया है कि यह जो स्टेटमेंट है इस पर ए से भी आ सकता है, वहां आगे लिखा हुआ है यानी, और उसके साथ साथ मैं तो कराता ही कराता हूं, इस एडिटोरियल में जो लिखा है वो बातें मैं बता रहा हूं कि इस पर एक स्वतंत्र ए से आ सकता है कि उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। और इसके साथ साथ यह जीएस पेपर फोर यानी इथिक्स में भी आ सकता है, ऐसा इस अखबार में लिखा हुआ है। जीएस पेपर फोर में भी आ सकता है। जो भारत एवं विश्व के नैतिक विचारक हैं, यूनिट फाइव जो हमारी है इंडिया एंड वर्ल्ड के मोरल थिंकर्स हैं, तो उनका उनमें एक कोटेशन आता और उस कोटेशन की वर्तमान में प्रासंगिकता बतानी होती है, तो यह कोटेशन आ सकता है और इसकी वर्तमान प्रासंगिकता आप बता सकते हैं कि ये हमें किस प्रकार से संदेश दे रहा है, क्या संदेश दे रहा है। तो बहुत अच्छे से इसको मैंने इंटरलिंक किया है, मजा आएगा आप लोगों को। तो ये टॉपिक आपके सामने है, यूपीएससी सिलेबस यानी एसे के लिए हो ही गया, जीएस पेपर फोर भारत तथा विश्व के नैतिक विचारकों तथा दार्शनिकों का योगदान, contribution of moral thinkers and philosophers from India and world, इन दोनों से इसका सीधा सीधा रिलेशन है। अब हम पढ़ते हैं इस यानी यूपीएससी एसेंशियल में इंडियन एक्सप्रेस में क्या-क्या कहा गया है इस कोटेशन को लेकर के, स्वामी विवेकानंद जी को लेकर के, और दोनों ही बातों को यानी स्वामी विवेकानंद जी के बारे में जो बातें कही गई हैं उसके साथ साथ उनका जो कोटेशन है, इन दोनों को हम iqip करेंगे जिससे कि हम इसको अच्छे से यूपीएससी में यूज कर सकें। तो आइए सबसे पहले यहां पर जो एडिटोरियल में लिखा गया स्वामी विवेकानंद के बारे में, इनके बारे में कहा गया कि इन्होंने प्रचार प्रसार किया किसका, नियो वेदांता यानी नव वेदांता का। तो ये प्रीलिम्स के लिए भी है कि नव वेदांत का सिद्धांत किसके साथ जुड़ा हुआ है, तो स्वामी विवेकानंद के साथ जुड़ा हुआ। एक फैक्ट ये आपको याद कर लेना है। अब इसके बाद क्या है, अब ये भी तो प्रश्न हो, आपसे बन सकता है कि नव वेदांता क्या है, स्वामी विवेकानंद के द्वारा प्रतिपादित नव वेदांता क्या है। तो वहां पर भी आपको देखने की आवश्यकता, यहां लिखा हुआ है कि ये पश्चिमी लेंस यानी पश्चिमी चश्मे से क्या है, पश्चिमी लेंस के माध्यम से हिंदू धर्म की व्याख्या है, यानी हिंदू धर्म की एक तार्किक व्याख्या है, ये आपको ध्यान में रखना है। और इस धर्म की व्याख्या इस प्रकार से की गई है कि हमारा जो धर्म है वो चाहे विज्ञान हो और चाहे अध्यात्म हो, इन दोनों को बखूबी अपने अंदर धारण करता है। किसको? धर्म को भी और विज्ञान को। हमारा जो धर्म है वो अध्यात्म को भी और विज्ञान को, दोनों को अपने अंदर धारण करता है। यही नव वेदांत है, इसको आप याद रखिएगा। इसका मतलब है नव वेदांता जो है यह आध्यात्मिकता और भौतिक विकास को जोड़ता है। तो नव वेदांता का मतलब क्या हो गया, नियो वेदांता का मतलब क्या हो गया, आध्यात्मिकता भी चाहिए लेकिन उसके साथ साथ भौतिक विकास भी चाहिए।
यानी सड़क, ऊर्जा, परिवहन ये भी विकसित होना चाहिए और उसके साथ साथ आध्यात्मिक लक्ष्य भी हमारे सामने होने चाहिए। दोनों बातों को लेकर के नव वेदांता चलता है। तो ये स्वामी विवेकानंद जी के बारे में कुछ बातें थी जो प्रीलिम्स के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट थी। अब हम यहां से आगे बढ़ते हैं। इनके बारे में बताया गया कि इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी यानी इनका जो जन्म दिवस है वो 12 जनवरी को होता है और यह 12 जनवरी जो है प्रत्येक वर्ष हिंदुस्तान में क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है, राष्ट्रीय युवा दिवस। तो इसका मतलब है कि ये जो कोटेशन है युवाओं को प्रेरित करने के लिए कहा गया है। किसको? युवाओं को। हालांकि सभी आयु वर्ग के लोगों के लिए यह कोटेशन है। कौन सा कोटेशन? उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं, आपके लिए भी यह लक्ष्य उतना ही प्रासंगिक है। उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए, यानी आप सेलेक्ट ना हो जाए। तो 12 जनवरी को यूथ डे के रूप में मनाया जाता है, इनका, इनकी जो जयंती है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। उन्होंने भारत में, और यह क्यों, यानी उनके जन्म दिवस को क्यों युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो उसके पीछे जो सबसे प्रमुख कारण है वो यही है कि उन्होंने युवाओं के महत्व को रेखांकित किया कि एक देश में युवाओं का क्या महत्व है। तो स्वाभाविक है उन्होंने कहा कि युवाओं में समाज को आध्यात्मिक विकास के पथ पर ले जाने की शक्ति है, युवाओं में समाज को भौतिक विकास के पथ या मार्ग पर ले जाने की शक्ति है। तो यह जो उनके विचार थे, उन्हीं विचारों को ध्यान में रखते हुए 12 जनवरी को युवा दिवस के रूप में हमारी सरकार के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है, ध्यान रखिएगा। अब आता है यहां पर, ये मैंने कुछ कंटेंट बाहर से यहां पर डाल दिया। कुछ दिन पहले ही मैंने आपको कराया था कि भाई अगर युवा दिवस मनाया जा रहा है तो आज वो युवा दिवस और ज्यादा प्रासंगिक क्यों हो गया है? इसलिए चूंकि भारत की विश्व में सबसे ज्यादा जो युवा आबादी है वो भारत में है। भारत युवाओं का देश है और हम ये कहते हैं कि भारत के पास डेमोग्राफिक डिविडेंड है, यानी जनसांख्यिकीय लाभांश है। तो वही चीज यहां पर कही गई है कि भारत, ये भारत की युवा आबादी इसकी सबसे बड़ी ताकत है। आज भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा अधिक आबादी वाला देश है, जहां दुनिया की आबादी का लगभग एक पांचवां, पांच में से हर एक इंसान पूरे विश्व में भारतीय है। 2022 में भारत की जो औसत आयु होगी वो 18 वर्ष है, जबकि चीन, यूएसए में यह 37 वर्ष और पश्चिमी यूरोप में 45 और जापान में 49 वर्ष है। आप यहां से देख सकते हैं भारत की युवा आबादी इसकी सबसे बड़ी ताकत है, यानी हमारे पास एक बहुत बड़ा युवा आबादी है और इसी युवा आबादी को प्रेरित करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए स्वामी विवेकानंद जी के जन्म दिवस को युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है और युवाओं को प्रेरित करने वाली उनकी ये पंक्तियां हैं। तो आज के बाद से अगर ये पंक्ति उठो उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए, अगर यह कोटेशन चाहे निबंध में आ जाए या ऐसे में आ जाए तो पहला पैराग्राफ आपका यही रहेगा कि युवाओं को प्रेरित करने वाली पंक्तियां हैं कि जो युवा हैं उनके अंदर राष्ट्र के निर्माण की ताकत होती है, आध्यात्मिक रूप से भी भौतिक रूप से भी। तो यह पंक्तियां युवाओं को प्रेरित करती हैं कि वह आध्यात्मिक रूप से भी भौतिक रूप से भी राष्ट्र के विकास में अपना योगदान दे। एक दूसरा, राष्ट्र के नीति निर्माता इस बात को पहचाने कि युवा इस देश की ताकत है। ऐसे में जो भारत के युवा हैं उनको बेहतर पोषण, बेहतर शिक्षा, बेहतर कौशल मिले जिससे वो बेहतर मानव संसाधन के रूप में आकर के राष्ट्र की सेवा कर सकें, ना कि हम उन्हें लापरवाह और बेकार जनशक्ति के रूप में आगे बढ़ने दें। तो ये सारी बातें आप यहां पर देख सकते हैं इस कोटेशन के साथ। अभी तक जितना हमने पढ़ा उसको आप यहां पर कोट कर सकते हैं। अब हम यहां से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब आते हैं फिर से एडिटोरियल के ऊपर, उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। तो इसके बारे में बताया गया कि यह जो विवेकानंद जी का कोटेशन है ये कहां से लिया गया है, ये उपनिषदों से लिया गया है। तो पहला ये फैक्ट इसको आप याद रखिएगा, यह उपनिषद परंपरा से उनके पास आया है। पहले यह उपनिषदों में था, उन्होंने इसको लिया है। और यहां पर वही बताया गया कि यूपीएससी के लिए इसकी रेलिवेंस क्या है, यानी जो इंडियन एक्सप्रेस अखबार है उसमें यह लिखा गया है, जिन लोगों ने इस कोटेशन पर लिखा है कि ये जीएस पेपर फोर और एसे दोनों में आ सकता है, वो मैंने आपको पहले बता दिया। अब आता है मीनिंग ऑफ द कोट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए भी, आपको मोटिवेट करने के लिए। ये पंक्तियां बहुत महत्वपूर्ण है, जरा अपनी ताकत को पहचानिएगा। ये पंक्तियां आपकी ताकत की बात करती हैं, आपकी शक्ति की बात करती हैं, जरा इसको समझिएगा। अब यहां से आता है कि ये जो उदाहरण है ये स्वामी विवेकानंद के दर्शन को दर्शाता है, जो कहता है, इसको समझिएगा, जो क्या कहता है कि मानव के भीतर अनंत शक्ति है, इनफाइनाइट पावर है, और उसके अंदर असीम अनंत स्ट्रेंथ है। यानी मानव के अंतर्गत अनंत शक्ति, अनंत बल है, और मानव को अपनी इस अनंत शक्ति और बल को पहचानना चाहिए। क्या अनंत शक्ति और अनंत बल को पहचानना चाहिए? विवेकानंद ने युवाओं से कहा है, एक विचार लो और उस एक विचार को अपना जीवन बना लो। यानी क्या करो, उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। इसका मतलब एक विचार लो, अब वो विचार कुछ भी हो सकता है, वह विचार आपका यूपीएससी में सेलेक्ट होकर के डिस्ट्रिक्ट के विकास का हो सकता है। तो अगर आपने वह विचार ले लिया है कि मुझे यूपीएससी में सेलेक्ट होकर के और जिस भी डिपार्टमेंट में जाना है उसका विकास करना है, राष्ट्र की मुख्य धारा में उसके योगदान को व्यापक स्तर पर सामने लाना है, बेहतर कार्य करना है, तो वही है इस स्टेटमेंट का मूल भाव, उठो जागो और चल पड़ो जब तक कि अपना लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। तो ये कोटेशन यही कह रहा है कि एक विचार ले लो और उस एक विचार को अपना जीवन बना लो। क्यों? क्योंकि तुम्हारे अंदर अनंत शक्ति, अनंत बल है। अपनी उस अनंत शक्ति और बल के दम पर आपको अपने लक्ष्य को प्राप्त करना है और स्वयं अपने लक्ष्य को प्राप्त करें। आप, आपके जीवन का जो भी लक्ष्य है, आप जो बनना चाहते हैं वह बने, उसके साथ साथ आप राष्ट्र के निर्माण में भी अपनी भूमिका निभाएं। यह कोटेशन सबसे पहले अर्थ दे रहा है, याद रखेगा। अब इसके बाद उन्होंने दो शब्द और युवाओं के लिए इस्तेमाल किया है, वो है स्ट्रेंथ एंड फियरलेसनेस। उन्होंने कहा कि जो बल है, जो शक्ति है और उसके साथ साथ जो निडरता है, ये दो युवाओं की सबसे बड़ी ताकत है। आप लोग भी इसको सीखिएगा कि इस कोटेशन में अंतर्निहित है कि शक्ति और निडरता युवाओं की सबसे बड़ी ताकत है और इन दोनों गुणों के बल पर युवाओं को स्वयं अपने आप को और राष्ट्र के निर्माण को इन्हीं दोनों शक्तियों के आधार पर अपने आप को लगा देना चाहिए। तो ये दोनों शब्द भी आपको याद रखना है। ताकत और निडरता वे दो सूचक शब्द थे जिनका इस्तेमाल वह युवाओं से अपनी वास्तविक क्षमता को प्राप्त करने के लिए अपने जीवन में आत्मसात करने के लिए कहते थे। तो उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक कि आपको आपका लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। वो क्या कहता है कि आप में अनंत शक्ति है, असीम ताकत है। एक विचार ले लो, वह विचार कुछ भी हो सकता है और उस एक विचार को अपना जीवन बना लो। शक्ति और निडरता के द्वारा अपने उस लक्ष्य को प्राप्त की तरफ, यानी अपने उस लक्ष्य की प्राप्ति की तरफ बढ़ जाओ। अब यहां पर महत्वपूर्ण यह हो जाता है, इसी इतनी बात पर यह पूरी सूचना खत्म हो जाती है। यानी अब उन्होंने कुछ और बातें कही, उसको भी जरा समझिएगा। यानी इसी स्टेटमेंट का विस्तार है ये। इसके बारे में सोचो, किसके बारे में, जो भी लक्ष्य आपने तय कर लिया, इसका सपना देखो, उस विचार पर जियो, मस्तिष्क, मांसपेशियों, नसों, आपके शरीर के हर हिस्से को उस विचार से भर दो और बाकी सभी विचारों को अकेला छोड़ दो। यही सफलता का मार्ग है। क्या है? यही सफलता का मार्ग है। यानी जिस भी विचार को अपना लो और उस विचार की जब तक, यानी कोई भी लक्ष्य अगर तय कर लो, किसी भी विचार को प्राप्त करने का लक्ष्य अगर आपने तय कर लिया है तो जब तक वो मिल ना जाए आपको इफ एंड बट जैसे शब्दों से आपको अपना बचाव करना है और अपने लक्ष्य तक पहुंचते चले जाना। वो यही यहां पर कह रहे हैं कि बाकी सभी विचारों को अकेला छोड़ दें, जिसको आपने चूज किया है केवल उसी की तरफ फोकस करें, जीवन में हम सफल हो जाएंगे। ये कोटेशन है, याद रखिएगा। अब उन्होंने तीन चीजों पर विशेष उन्होंने कहा कि आप अपने अंदर से भय निकाल दीजिए। गांधी जी भी ऐसा ही कहते हैं, जब वो गांधी जी के एकादश व्रत आप पढ़ते हैं तो उसमें निर्भयता एक व्रत है। ग्यारह व्रत जो मानव जीवन के लिए वो आवश्यक बताते हैं, उनमें से एक क्या है? निर्भयता है। और वही निर्भयता यहां पर भी, यानी भय से दूर होकर के काम करना, परिस्थिति कैसी भी हो डरना नहीं, अपने लक्ष्य की प्राप्ति की तरफ बढ़ते जाने जाना। इसके अलावा बैलेंस ऑफ माइंड यानी मन का संतुलन हमें दिमाग में रखना है कि हमारा मन किसी भी प्रकार से भटकाव का शिकार ना हो। मन का संतुलन यानी टारगेट तय, तो फिर मन को उसी टारगेट के साथ जोड़ देना। और तीसरा उन्होंने कहा है यानी दिव्यता। उन्होंने ये कहा कि अगर आप अपना कर्म बहुत अच्छे से करते हैं और अपने लक्ष्य को प्राप्त करते हैं, तो आप अगर अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं जो गोल आपने सेट किया है, तो आप ये मान के चलिए कि आप में इतनी शक्ति है कि आप ईश्वर को भी प्राप्त कर सकते हैं। यह है दिव्यता, यानी अपने लक्ष्य को प्राप्त करो, आप ईश्वर को प्राप्त कर लोगे। यह तीन बातें उनके इस दर्शन के केंद्र में। तो ये तो हो गया फिलोसफिकल बातें, जिस पर आते आते एडिटोरियल यानी जो एक्सप्लेन का यह पेज है ये समाप्त हो जाता है। अब हमारे लिए एक यूपीएससी के एस्पिरेंट के लिए यात्रा तो असली यहीं से शुरू होती है कि भाई आपने हमें बता दिया मीनिंग क्या है इस कोट की, उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। हमें पता लग गया, ये विवेकानंद जी का स्टेटमेंट है। हमें ये पता लग गया कि इसका मतलब है कि मनुष्य के भीतर अनंत शक्ति है, ताकत है, वह एक विचार ग्रहण कर ले और पूरी शक्ति के साथ, निडरता के साथ, दिव्यता के साथ उस लक्ष्य को प्राप्त करने की तरफ आगे बढ़ जाए और वो लक्ष्य प्राप्त कर लेगा। अब इसी इतने से 1000 से 1200 निबंध क्या लिखा जा सकता है, मुझे बताइए आप सब लोग। यानी जो यहां पर दिया गया है 1000 से 1200 शब्द में आपको ऐसे लिखना। अब ये कैसे लिखेंगे आप? 1000 से 1200 शब्द में इस ऐसे को यूपीएससी में लिखना है। अदर स्टेट में अपने अपने हिसाब से आप देख सकते हैं। और बिहार पीसीएस में भी साफ साफ कहा गया है कि एक मतलब चेयरमैन सर की तरफ से कि ऐसे फिलोसफिकल विषय से पूछे जाएंगे, तो आप देख सकते हैं फिलोसफिकल विषय। अब आप लोग 1000 से 1200 शब्द यहां लिखेंगे कैसे? उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक कि लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। तो अब इसके लिए आपको एक अलग यात्रा करनी पड़ेगी, जो कैसे करनी है मैं आपको सिखाता हूं, ठीक है।
वो एक बार हम लोग यहां पर सीख लेते हैं कि हमें ये यात्रा कैसे करनी है। तो जैसे स्वामी जी का स्टेटमेंट है, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा, ठीक है। स्वामी जी का ये स्टेटमेंट हो गया। अब इसमें क्या कह रहे हैं वो, उठो जागो, उठो जागो, तब तक मत रुको, तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। अब ये यूपीएससी के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना ये बीपीएससी के लिए भी है, ठीक है ना। बिहार पीसीएस और यूपीएससी दोनों में फिलोसफिकल ऐसे पूछे जाएंगे। यूपीएससी में लगातार पूछे जाते रहे, बिहार में अब पूछे जाएंगे, याद रखिएगा, क्योंकि साफ साफ कहा गया है बीपीएससी के चेयरमैन साहब की तरफ से कि फिलोसफिकल विषय भी पूछे जाएंगे। अब इसको अगर आपको करना है तो सबसे पहला जो हमें निबंध में लिखने में कोशिश करनी चाहिए, इसका अर्थ सबसे पहले हम क्लियर कर दें। क्या कर दें इसका अर्थ, उठो जागो तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। यानी ये क्या है, ये प्रेरणादायी पंक्तियां हैं, प्रेरणादायी पंक्तियां हैं जो मनुष्य के लिए, केवल युवा के लिए नहीं, जो मनुष्य के लिए, जिसमें युवा भी शामिल है। ये पंक्तियां जो मनुष्य के लिए हैं और मनुष्य को प्रेरित करती हैं। किस बात के लिए? मनुष्य को प्रेरित करती हैं, मोटिवेट करती हैं। किस बात के लिए प्रेरित करती हैं कि एक लक्ष्य तय करो, लक्ष्य तय करो, ठीक है। अब लक्ष्य तय करो, ये लक्ष्य क्या होगा, ये ये भी इंपॉर्टेंट है। तो लक्ष्य क्या होगा, यही निबंध का मेन पार्ट होगा, लक्ष्य तय करो। अब इसके बाद लक्ष्य क्या होगा वो आप यहां पर डाल सकते हैं। तो वह लक्ष्य होगा व्यक्तिगत जीवन की सफलता, व्यक्तिगत जीवन की सफलता। जैसे आप कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई इंजीनियर बनना चाहता है, कोई प्रबंधक बनना चाहता है, कोई आईएएस बनना चाहता है, कोई पीसीएस बनना चाहता है, कोई प्रोफेसर बनना चाहता है, कोई कुछ और बनना चाहता है। तो व्यक्तिगत जीवन की सफलता का लक्ष्य आप तय कर लीजिए, ठीक है ना। एक तो ये हो गया। इसके साथ साथ हम समाज के उत्थान का लक्ष्य, समाज के उत्थान का लक्ष्य, ये सारे लक्ष्य आपको, अब समाज के उत्थान में एक व्यापक अर्थ है, समाज के उत्थान में सब कुछ शामिल है, समाज के जो भी विषय हो सकते हैं, जैसे वर्गीय उत्थान, जो उच्च वर्ग निम्न वर्ग के बीच में जो आय की असमानता है उसको कम करना। इसके अलावा जो जातिगत भेदभाव है, आज भी संविधान लागू होने के बाद भी यह भेदभाव विद्यमान है, कमी आई है लेकिन अभी भी यह भाव विद्यमान है। रोटी बेटी के संबंध में सीधा सीधा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जातिगत भेदभाव आज भी हिंदुस्तान में व्यापक स्तर पर मौजूद है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ पूरे हिंदुस्तान में। तो वर्गीय आप जातिगत उत्थान, इसके साथ साथ है लैंगिक उत्थान यानी जो लैंगिक विषमता है, तो ये लक्ष्य होना चाहिए। यानी निबंध में आपको ये लिखना है कि लैंगिक उत्थान लक्ष्य होना चाहिए। उठो जागो तब तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए, यानी लैंगिक समानता का लक्ष्य जब तक प्राप्त ना हो जाए तब तक काम करते रहिए। और काम क्या करेंगे, बेहतर शिक्षा लड़कियों को भी मिले, इसके साथ साथ चाहे राजनीतिक भागीदारी हो, आर्थिक भागीदारी, उनकी बेहतर भागीदारी सुनिश्चित हो। तो समाज के उत्थान के लिए आप काम करें। फिर समाज के उत्थान में ही क्या आता है, क्या आता है, समाज के जो भी लोग हैं उनको अच्छा पोषण मिले, तो पोषण के लिए काम करिए। फिर इसके बाद अच्छी शिक्षा के लिए काम करिए, उसके पहले अच्छे स्वास्थ्य के लिए समाज के काम करिए, अच्छे कौशल के लिए काम करिए। इसके बाद समाज में रहने वाले लोगों के आवास के लिए काम करिए। यानी ये सब लक्ष्य है, समाज के उत्थान का लक्ष्य है। फिर इसके बाद राजनीति के उत्थान का लक्ष्य है। तो राजनीति का के उत्थान का मतलब क्या है, जैसे आज ही अभी मैं वन लाइनर आपको पढ़ाने वाला हूं। सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि भारत में चुनाव में व्यापक स्तर पर भ्रष्टाचार है। तो राजनीतिक उत्थान का मतलब यही कि भ्रष्टाचार के सभी रूपों की राजनीति में समाप्ति हो, राजनीति का अपराधीकरण, अपराध का राजनीतिकरण, ये सब ना हो। एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म वगैरह की रिपोर्ट डाल करके आप अपनी बात कह सकते हैं। तो यहां पर लक्ष्य का मतलब यह होता है। फिर इसके बाद प्रशासनिक लक्ष्य, यानी प्रशासनिक लक्ष्य का मतलब है कि आपको लिखना है कि जो लोग प्रशासन में हैं या प्रशासन में जाना चाहते हैं उनको प्रशासन में व्याप्त भ्रष्टाचार को दूर करना है। उसके साथ साथ गुड गवर्नेंस के कॉन्सेप्ट को आप यहां पे लिखिए कि गुड गवर्नेंस की संकल्पना को व्यवहारिक रूप देना है, तो ये आपका हो जाएगा। फिर इसके बाद आपके आर्थिक उत्थान का लक्ष्य, यानी इस देश का आर्थिक उत्थान, ठीक है ना, इस देश का आर्थिक उत्थान कैसे होगा। तो आर्थिक उत्थान का मतलब क्या होता है कि अगर सभी जॉब सीकर होंगे तो जॉब क्रिएटर कौन होगा। तो स्वाभाविक है आपको बताना है कि यहां पर सरकारी रोजगार के साथ साथ उद्यमशील मानसिकता का विकास, यानी एंटरप्रेन्योरशिप क्वालिटी का विकास हिंदुस्तान में होना चाहिए, जिससे ढेर सारे स्टार्टअप लिए जा सके। आज सभी लोग सरकारी नौकरी चाहते हैं, अगर सभी लोग सरकारी नौकरी चाहेंगे तो क्या सबको सरकारी नौकरी मिल पाएगी? नहीं मिल पाएगी। इसका समाधान क्या हो? लापरवाह और बेकार जनशक्ति के रूप में जाने जाने से अच्छा क्या है, स्टार्टअप की मानसिकता को विकसित किया जाए। तो ये लक्ष्य होना चाहिए, उठो जागो। और ये लक्ष्य केवल व्यक्ति के लिए नहीं है, उस ये जो व्यक्ति है वह एक विद्यार्थी भी है, लेकिन वही व्यक्ति एक राजनेता भी है, एक पॉलिसी मेकर भी है, एक अर्थशास्त्री भी है, एक समाजशास्त्री भी है, एक धर्मशास्त्री भी है। तो वो यानी वह व्यक्ति ठीक है, अनेकों प्रकार का इस व्यवस्था में पद धारण करता है। तो वो जिस पद पर भी वो बैठा हो, अपनी अपनी यथाशक्ति यथाभक्ति वो समाज के उत्थान के लिए, राजनीति के उत्थान के लिए, प्रशासन के उत्थान के लिए, आर्थिक उत्थान के लिए, इन सब के लिए काम करे। राजनीतिक उत्थान में राजनीति में आरक्षण होना चाहिए, ये सारे विषय आपको लिखने हैं। आर्थिक उत्थान बता ही दिया गया क्या करना है, यानी उद्यमशील मानसिकता का विकास, यानी एक युवा ये सोचे कि कैसे वो उद्यमी बन सकता है। फिर इसके बाद प्रौद्योगिकी उत्थान कैसे हो, यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर बहुत ज्यादा फोकस किया जाए। हर एक विद्यार्थी केवल पुस्तकों में अक्षर में ना जाए, बिटवीन द लाइंस जाए, तो प्रौद्योगिकी उत्थान भी जरूरी है, यह भी आपका लक्ष्य होना चाहिए। और ये नहीं होना चाहिए कि सरकार सारी व्यवस्था ही कर दे। भाई पहले भी तो आविष्कार होते थे, उस समय आप मुझे बताइए कि प्राचीन काल में कितना बड़ा फंड दिया जाता था वैज्ञानिक उत्थान के लिए, लेकिन उस समय भी वैज्ञानिक आविष्कार होते थे। तो हमें स्वयं भी प्रयास करने की आवश्यकता है, तो प्रौद्योगिकी उत्थान होना चाहिए। तो ये सब है, उठो जागो तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य ना प्राप्त हो जाए। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के बारे में भी आपको लिखना है, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के बारे में, प्रौद्योगिकी के बाद पर्यावरण के बारे में कि आज पर्यावरण संकट है, ग्लोबल वार्मिंग का संकट है, तो उठो जागो तब तक मत रुको जब तक कि आईपीसीसी की सिक्स्थ रिपोर्ट की चिंताओं को दूर ना कर दिया जाए, ग्लोबल वार्मिंग को दूर ना कर दिया जाए, उसके संकट को ना दूर कर दिया जाए। इसके अलावा एक बेहतर अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था बनाने के लिए भी हमें उठना होगा, चलना होगा और तब तक नहीं रुकना होगा जब तक यूनाइटेड नेशन प्रासंगिक ना हो जाए, जब तक डब्ल्यूटीओ की बातें सभी देश मानने ना लग जाए, जब तक डब्ल्यूएचओ प्रासंगिक ना हो जाए। तो ये सारे विषय आपको इस निबंध में लिखने हैं, ठीक है, तब जाकर के आपका पूरा ये कंप्लीट होगा। अब यहां से आप देखें जैसे व्यक्तिगत जीवन, अब बहुत से एग्जाम्पल इंडिया एंड वर्ल्ड, यानी अगर इसको आप डिटेल करना चाहें तो भारत और विश्व के बहुत से एग्जाम्पल आपको पर्सनालिटियों के मिल जाएंगे जिन्होंने इस सिद्धांत के आधार पर अपने जीवन को आगे बढ़ाया है, व्यक्तिगत जीवन में वो सफल रहे हैं। जितने भी सफल पर्सनालिटी हैं आप याद कर लीजिए, ठीक है, उन्होंने इसी कथन, भले ये कथन, हालांकि ये कथन क्या है, यहां हम स्वामी विवेकानंद जी के नाम से पढ़ रहे हैं, लेकिन है तो ये उपनिषदों का ही कथन, तो आपको ये बात भी लिखनी। तो प्राचीन काल से लेके आज तक जितने भी सफल व्यक्ति हैं वो तभी सफल हुए होंगे जब उन्होंने इसी सिद्धांत के आधार पर, इसी विचार के आधार पर क्या किया है, अपने जीवन को आगे बढ़ाया है। तो आपके लिए भी मोटिवेशनल पंक्तियां हैं कि खड़े हो जाइए, तय कर लीजिए कि आईएएस बनना है और बनना है तो फिर बनना है। इस हिसाब से इसीलिए मैंने कहा कि जो अखबार होते हैं उन अखबारों के अंदर एक टीचर को जा करके और फिर अपने बच्चों के लिए कंटेंट निकालना पड़ता है, तब जा करके यूपीएससी हमारे हाथ में आता है। इस हिसाब से आप इस कोटेशन का यूज कर सकते हैं। अब आता है हमारे सामने आज का दूसरा एडिटोरियल जो कि बहुत अच्छा है। अच्छा इसलिए है, पहले एक बार इसका टाइटल बता देता हूं, इकोनॉमिक्स से रिलेट कर रहा है। Inflation moderating but the big worry this year is growth, here is why. कि मुद्रास्फीति कम हो रही लेकिन इस वर्ष बड़ी चिंता समृद्धि है। यानी 2023 में जब हम प्रवेश कर चुके हैं 2023 में जनवरी में अभी हम हैं, तो मुद्रास्फीति कम हो रही है। ये हमारे लिए एक अच्छी साइन है, हमारी अर्थव्यवस्था के लिए अच्छी साइन, लेकिन सबसे बड़ी चिंता जीडीपी है। अब आप देखिएगा तो बड़ा महत्वपूर्ण इस प्रकार की चर्चा का हिस्सा अभी बनना। और ये लिखते कौन है? उदित मिश्रा जी। इनका आप जब भी पढ़ेंगे बहुत अच्छा लिखते, is a data person. मैं तो इनको मानता हूं, जब भी पढ़ता हूं तो मुझे इनका नाम एक ही याद आता है। डेटा पर ये अच्छा काम करते हैं, जो भी बोलते हैं उसके पीछे एक बढ़िया लॉजिक होता है। तो हम ये पढ़ने जा रहे हैं। मैंने स्टार्टिंग में बोला कि ये अच्छा क्यों है। ये अच्छा इसलिए क्योंकि हम अभी बजट आने वाला, सर्वे आने वाला, सबसे पहले सर्वे 31 जनवरी को, उसके बाद फिर अगले दिन बजट। तो बजट और सर्वे के पहले अगर हम इस टाइप का एडिटोरियल पढ़ते हैं जिसमें इंडिया की जीडीपी पर बातचीत की गई है, उसकी करंट सिनेरियो पर बातचीत की गई है, इन्फ्लेशन पर बातचीत की गई है, तो उस समय जब हम बजट सुनेंगे तो दिमाग में ये सारे पॉइंट अच्छे से बैठे रहेंगे कि भाई अभी हम कहां खड़े हैं, बजट क्या कह रहा है। तो हम दोनों को रिलेट करेंगे तो बजट हमें और अच्छे से समझ में आएगा। आइए समझने की कोशिश करते हैं। तो जीएस थ्री, भारतीय अर्थव्यवस्था में संसाधनों को जुटाना, चाहे आप यहां से कनेक्ट कर लेंगे, चाहे सरकारी बजट जीएस थ्री इकोनॉमिक्स के साथ आप कनेक्ट कर लेंगे, और उसके साथ साथ एसे, इंडिपेंडेंट क्वेश्चन यहां से कोई नहीं आएगा। एसे के लिए यहां पर कंटेंट अच्छा खासा है। इंडियाज करंट इकोनॉमिक चैलेंजेस, भारत की वर्तमान आर्थिक चुनौतियां क्या है, भारत की वर्तमान आर्थिक चुनौतियां। अब ऑब्वियस इस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। अगर डायरेक्ट नहीं पूछा गया तो भी हम इसका कहीं ना कहीं यूज कर सकते हैं। तो हम इसी अप्रोच से इसको पढ़ने जा रहे हैं कि वर्तमान में भारत की आर्थिक चुनौतियां क्या है। लॉजिकल चर्चा है, जरा आप अच्छे से समझिएगा। इकोनॉमिक्स का एक बहुत बढ़िया हम कॉन्सेप्ट सीखने जा रहे हैं, ऐसा मान के चलेगा। तो यहां पर यह कहा गया कि जो ऑफिशियल डेटा है, उस ऑफिशियल डेटा यानी सरकारी डेटा से हमें पता चलता है कि जो दिसंबर है, दिसंबर में जो रिटेल इन्फ्लेशन है, जो खुद खुदरा मुद्रास्फीति है, वो 5.7% पर रही है, यानी जो अपर लिमिट होती है इन्फ्लेशन की 6%, उससे कम रही है। तो यहां पर यह बताया गया कि अच्छी बात है, 5.7% लगातार चौथा महीना है, लगातार चौथा महीना है, यानी सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, ये चार महीनों का इन्होंने जिक्र किया और कहा कि जब हमारा इन्फ्लेशन सिक्स परसेंट का जो अपर थ्रेशोल्ड है, मुद्रास्फीति लक्ष्यीकृत फ्रेमवर्क में जो अपर थ्रेशोल्ड है सिक्स परसेंट, छह प्रतिशत, उससे हम लगातार चार महीने हो गया है कि हम उससे कम है। अच्छी बात है इंडियन इकोनॉमी के लिए। इसीलिए एडिटोरियल क्या लिखा गया, इसी डेटा के आधार पर उन्होंने टाइटल दिया है, समझिएगा कि मुद्रास्फीति कम हो रही है। तो आप देख सकते हैं, यानी पहली बात प्रूफ हो रही है। अब उसके बाद आता है, इन्होंने फिर चर्चा किया कि 2022 में इन्फ्लेशन या महंगाई सबसे बड़ी समस्या थी। और महंगाई अपने आप में एक शब्द नहीं है कि महंगाई सबसे बड़ी समस्या थी और इतना ही पढ़ करके हम भूल जाएं। ये जो इन्फ्लेशन है, जो महंगाई है, इसका इंपैक्ट चतुर्दिक रूप से मल्टी डायमेंशनल या इकोनॉमी पर इंपैक्ट डालता है। यानी ये इन्फ्लेशन अगर है, महंगाई है इकोनॉमी में, तो यह इकोनॉमी में डिमांड और सप्लाई, इकोनॉमी का बेस ही होता है डिमांड और सप्लाई, ये डिमांड और सप्लाई के पूरे सर्कुलेशन को ध्वस्त कर देता है, उसे कमजोर कर देता है। यह पॉइंट अपने दिमाग में आप लोग रख लीजिएगा। तो आते हैं 2022 में महंगाई सबसे बड़ी चिंता थी, इस पॉइंट को आप दिमाग में रख लीजिएगा, ठीक है ना। अब आता है कि जब, अब अगर यहां पर समझिएगा, बड़ी अच्छी बात लिखी हुई, इसको मैं इन्हीं के हिसाब से समझाता हूं क्योंकि ये डेटा पर अच्छा काम करते हैं, ठीक है। यहां पर ये बताया गया सबसे बड़ी चिंता थी। अब ये चिंता केवल अपने आप में अकेली नहीं है, इसको जरा समझिए। जब मुद्रास्फीति ज्यादा होती है, उच्च होती है, एलिवेटेड होती है, तो अब आप देखें ये क्या करती है। मुद्रास्फीति ज्यादा है तो इसका मतलब है कि हमारी और आपकी खरीदने की क्षमता यानी रुपए की क्रय शक्ति कम हो जाती है। तो इसने क्या किया, लोगों की क्रय शक्ति को कमजोर कर दिया। अब देखिएगा और परिणाम क्या हुआ, यानी अगर हमारी खरीदने की शक्ति कम हो जाएगी तो हम क्या करेंगे, हम मार्केट में डिमांड कम करेंगे। ऑब्वियस है चूंकि हमारी खरीदने की शक्ति कम है। जब हम मार्केट में डिमांड यानी मांग कम करेंगे तो परिणाम क्या होगा, जो प्रोड्यूसर्स हैं, जो वस्तुओं और सेवाओं की सप्लाई करते हैं, जब हम वस्तुओं और सेवाओं की पैसे की क्रय शक्ति में कमी होने के कारण डिमांड नहीं करेंगे गुड्स एंड सर्विसेज की, तो जो गुड्स एंड सर्विसेज के सप्लायर हैं वो क्या करेंगे, वो हतोत्साहित होंगे और हतोत्साहित होकर के वो उत्पादन को कम करेंगे। तो जब वो उत्पादन को कम करेंगे तो इकोनॉमी में क्या हो जाएगा, वस्तुएं और सेवाओं की जो आवक है वो ऑब्वियस है कम होगी। तो फिर वो भी क्या करेंगे, एक तो ये डिमांड और सप्लाई का सर्कुलेशन कमजोर हो गया, इसके साथ साथ फिर वो नौकरियों वगैरह में छटनी करते हैं। तो जब नौकरियों में छटनी होती है तो बहुत से लोगों के हाथ से रोजगार छूटता है या उनका वेतन कम हो जाता है, तो उनकी क्रय शक्ति थोड़ी और कम हो जाती। तो जिनको निकाल दिया गया उनकी तो क्रय शक्ति एकदम से खत्म, और जिन लोगों की क्रय मतलब सैलरी को कम कर दिया तो उनकी भी क्रय शक्ति, उन लोगों ने भी डिमांड को कम कर दिया। तो इसका मतलब है महंगाई एक बहुत बड़ी समस्या है किसी भी देश के लिए, याद रखिएगा। एक चीज तो ये बताया गया है, आई होप आप सब समझ गए होंगे कि डिमांड और सप्लाई का रिलेशन कैसे उच्च महंगाई के कारण बिखर जाता है। अब इसके बाद आगे इन्होंने कहा कि भारत का व्यापार घाटा भी बढ़ा है। भाई जब रुपया कमजोर होगा तो व्यापार घाटा बढ़ेगा कि नहीं? कैसे बढ़ेगा? इंडिया इंपोर्ट ज्यादा करता, एक्सपोर्ट कम करता। कोविड के बाद तो ये सिनेरियो और गंभीर रूप से हमारे सामने आया कि हम इंपोर्ट अधिक कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं। हम पहले भी करते थे लेकिन अभी थोड़ी स्थिति खराब हुई है। हमारा व्यापार घाटा मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, करंट अकाउंट डेफिसिट यानी पिछले कई वर्षों में सबसे ज्यादा हो गया। इसलिए हो गया, इसलिए हो गया क्योंकि हमें तो जिन वस्तुओं की आवश्यकता थी उनको हम मंगा ही रहे हैं, उसको हम रोक नहीं सकते क्योंकि इंडिया में कंजम्पशन बहुत ज्यादा है। बट जो विभिन्न देशों में मंदी है तो उसके कारण से हमारी वस्तुओं की मांग वहां कम हो गई है। थोड़ा प्रोटेक्शनिज्म यानी संरक्षणवाद की अवधारणा वगैरह भी है, उसके कारण भी हमारी वस्तुओं की मांग कुछ कम हुई है। तो इसके कारण से क्या हो गया है, जब हम ज्यादा इंपोर्ट करेंगे तो ऑब्वियस है हमें ज्यादा इंपोर्ट करेंगे, ऊपर से हमारी मुद्रा की क्रय शक्ति खत्म हो गई है, तो क्या होगा, हमें ज्यादा मुद्रा लगानी पड़ेगी ना एक्सपोर्ट के लिए। तो उसके कारण से क्या हुआ कि हमारा व्यापार घाटा और बढ़ गया। मुद्रास्फीति ने व्यापार घाटे को भी बढ़ा दिया। प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा ऑब्लिक से मुद्रास्फीति के परिणाम होते हैं, कौन से मुद्रास्फीति के परिणाम नहीं होते। तो यहां पर एक पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि मुद्रास्फीति का क्या परिणाम नहीं होता है या होता है तो व्यापार घाटा भी बढ़ता है। ठीक है, अब ऑब्वियस है आरबीआई ने क्या किया, हमारा फॉरेक्स रिजर्व भी बड़ी मात्रा में चला गया, तो ये सारे कॉन्सिक्वेंसेस बताया गया है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर प्रश्न उठाया गया कि 2022 में महंगाई ज्यादा थी, लेकिन क्या अब महंगाई पर काबू पा लिया गया है? तो यहां वही कहा गया कि हाँ भाई, जो ट्रेंड है इन्फ्लेशन का उसमें गिरावट है और पिछले चार महीने में सिक्स परसेंट का जो ऊपरी सहिष्णु सीमा है, अपर थ्रेशोल्ड जो लिमिट है, उसके नीचे है। तो ये यहां पर बताया गया है, याद रखिएगा। लेकिन फिर अब देखिए, महंगाई पर तो काबू पा लिया गया, लेकिन अभी भी वैश्विक स्तर पर कई चुनौतियां हैं जो इस महंगाई को कभी भी बल दे सकती हैं। और वो क्या है, रशिया यूक्रेन का वॉर है, नाटो अगर उसमें हस्तक्षेप करेगा तो फिर जियोपॉलिटिकल क्राइसिस हो जाएगी, भू राजनीतिक संकट हो जाएगा। तो ऐसे में क्या हो सकता है, महंगाई फिर से बढ़ सकती। इसके साथ साथ यहां पर लिखा हुआ कि अगर रशिया सॉरी चाइना और अमेरिका के बीच में कोई भी द्वंद्व हो जाता है जिसकी कि 2023 में संभावना है, तो वहां पर भी एक समस्या बढ़ सकती है, यानी भू राजनीतिक संकट इस महंगाई को फिर से बढ़ा सकता है। यहां पर यह बात कही गई है, याद रखिएगा। तो ऐसे में जब इस बात की संभावना है कि जियोपॉलिटिकल क्राइसिस प्लस कोविड भी अभी है ही है ही है, हालांकि अन्य देशों में इसकी लहर व्यापक नहीं है चाइना को छोड़ करके, लेकिन मे भी अगर इसने हल्की फुल्की वापसी की तो उसके कारण से फिर से इन्फ्लेशन बढ़ेगा। तो ये बात यहां पर कही जा रही है कि 2022 के अंतिम चार महीनों में महंगाई कम हुई है, यह अच्छी बात है, लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी हैं जो इस महंगाई को बढ़ा सकती हैं, मुद्रास्फीति को बढ़ा सकती हैं, ध्यान रखिएगा। ये यहां पर उन्होंने कहा, ये यहां पर दिखा गया, याद रखिएगा। तो अब अगर, अगर विश्लेषक इस बात पर चर्चा कर रहे हैं कि महंगाई बढ़ सकती है, तो आपको क्या लगता है? अगली अंतिम पंक्ति में उन्होंने यही लिखा है कि अब ऐसे में जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है, जो मौद्रिक नीति समिति है, वो क्या करेगी? तो ऐसे में जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है, मौद्रिक नीति समिति है, वो क्या करेगी? हो सकता है कि अभी भी वो मॉनेटरी पॉलिसी को टाइट रखे, यानी जो रेपो रेट है उसको बढ़ाए, चाहे थोड़ा सा ही बढ़ाए, बट बढ़ाएगी, उसमें कमी नहीं करेगी, या सस्टेन रखेगी, जितना उसने पहले रखा हुआ है उतना ही अभी भी रखेगी। तो अगर, अब आप समझिएगा, अगर मॉनेटरी पॉलिसी टाइट की जाती है तो इसका मतलब है कि मार्केट में लिक्विडिटी, तरलता कम होगी, और अगर तरलता कम होगी यानी लोगों के पास पैसे कम होंगे, तो स्वाभाविक है मार्केट में डिमांड पर और असर पड़ेगा, और इस असर के कारण, इस असर के कारण हमारी जीडीपी पर एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा और जीडीपी की ग्रोथ रेट कम होगी। और फिर इन्होंने बताया यही कारण है, यानी जो हम लोगों ने चर्चा किया यही कारण है कि जितने भी वर्ल्ड के इंडिकेटर हैं भारत की जीडीपी के संदर्भ में, उन्होंने 2023 में भारत की जीडीपी को 6% या उससे कम बढ़ने की बात कही है, यानी हमारी जीडीपी ग्रोथ रेट 6% या उससे कम रहेगी। तो क्यों कम रहेगी? दोनों उदाहरण आपको बता दिया गया। पहला बता दिया गया, यानी अगर लोगों के पास पैसा है और उसकी क्रय शक्ति कमजोर है तो क्या-क्या होगा। दूसरा ये बता दिया गया कि अगर वैश्विक रूप से कुछ संभावना है मंदी की, सॉरी मुद्रास्फीति के बने रहने की, तो जो सेंट्रल बैंक हैं संपूर्ण विश्व विश्व के, केवल भारत का आरबीआई ही नहीं, वो मॉनेटरी पॉलिसी को अभी ज्यादा ढील नहीं देंगे, और अगर मॉनेटरी पॉलिसी को उदार नहीं करेंगे तो मार्केट में लिक्विडिटी का क्रंच बना रहेगा। तो इन दो कारणों से जीडीपी पर सीधा इंपैक्ट पड़ेगा, यही बात यहां पर समझाई गई है। I hope आप इसको बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। ठीक है, तो ये सारी बातें हैं। राइटर यहां पर इसी बात को जो मैंने कहा, उन्होंने कहा कि हो सकता है कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी 25 बेसिस पॉइंट इस बार जो अब की वाली मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की बैठक होगी तो उसमें 25 बेसिस बढ़ोतरी कर दे। वो तो मैंने पहले कहा कि हाँ भाई कर सकती है, याद रखिएगा, ठीक है। और अब हम आगे बढ़ते हैं। ये हो गया इन्फ्लेशन का, उसी इन्फ्लेशन का इंपैक्ट आएगा जीडीपी पर। तो जीडीपी के बारे में उन्होंने कहा है कि इस वर्ष जीडीपी की ग्रोथ एक बड़ी चिंता में, ठीक है। और सबसे बड़ा जो इंडिया के लिए जो इस समय चैलेंजिंग है वो उसका कोर इन्फ्लेशन है। जरा समझिएगा, कोर मुद्रास्फीति यानी हेडलाइन इन्फ्लेशन जो होता है, जिसे हम टोटल इन्फ्लेशन या कुल मुद्रास्फीति कहते हैं। तो हेडलाइन इन्फ्लेशन अर्थव्यवस्था में समग्र वस्तुओं का क्या निकालता है, इन्फ्लेशन। लेकिन कोर में दो चीजें शामिल नहीं होती हैं, फूड और फ्यूल। इसलिए चूंकि फूड और फ्यूल जो होता है यानी खाद्य और ईंधन, इनका रेट बहुत तेजी के साथ ऊपर नीचे बढ़ता रहता है, इसीलिए कोर इन्फ्लेशन में इनको शामिल नहीं किया जाता। लेकिन बड़ी चिंता की बात है कि जो हमारा कोर इन्फ्लेशन है वो 2023 में उच्च है, यानी ज्यादा है, कोर इन्फ्लेशन ज्यादा है, ये याद रखेगा। यह सितंबर में 6% था और दिसंबर में 6.1% हो गया है। अब आप देख सकते हैं कोर इन्फ्लेशन ज्यादा है। अगर कोर इन्फ्लेशन ज्यादा है तो ये हमेशा याद रखिएगा इसका इंपैक्ट क्या होगा, ये बहुत महत्वपूर्ण होती है। क्यों? क्योंकि कोर इन्फ्लेशन के द्वारा हम क्या पता लगाते हैं, उपभोक्ता की इनकम पर बढ़ती कीमतों का प्रभाव। तो कोर इन्फ्लेशन अगर ज्यादा है तो क्या होगा, उच्च कोर मुद्रास्फीति का मतलब है कि भारतीय उपभोक्ताओं को खाद्य और ईंधन की कीमतें कम होने पर भी अधिक कीमत चुकानी होगी। बड़ा महत्वपूर्ण, यानी खाद्य और ईंधन की कीमतें कम हो गई लेकिन उसके बाद भी भारतीय उपभोक्ताओं को कोई भी वस्तु खरीद रहा है तो उसको ज्यादा पैसे देने पड़ रहे हैं। इसका मतलब उसके पास पैसे कम बच रहे हैं। अब अगर उसके पास पैसे कम बचेंगे तो ऑब्वियस है वो इकोनॉमी में कहां इन्वेस्ट करेगा, आप सोच सकते हैं, ठीक है ना। तो उसको अधिक कीमत चुकानी पड़ेगी और जब अधिक कीमत चुकानी पड़ेगी तो वही लिखा हुआ है, यह लोगों के बजट में कटौती करेगा और इससे क्या होगा, कंजम्पशन इकोनॉमी में ये व्यक्ति कम कर देगा, सभी व्यक्ति खपत को कम कर देंगे। अब जब खपत कम हो जाएगी, वही बात जो मैंने स्टार्टिंग में बता दी, इससे व्यवसायों के बीच नई क्षमताओं में निवेश करने की मांग भी कम हो जाएगी। यानी अगर भाई हमारी वस्तु की डिमांड ही नहीं है, मैं कोई कंपनी चलाता हूं, फर्म चलाता हूं, तो आप मुझे बताएं क्या मैं, मेरे अंदर उत्साह होगा, क्या मेरे अंदर यह एनर्जी आएगी कि भाई मैं और उत्पादन करूं? नहीं आएगी। वही बात यहां पर कही गई। तो इसका मतलब क्या है कि 2023 में जीडीपी कम रहेगी तो उसके पीछे कौन-कौन से जिम्मेदार कारक हैं, आई होप आप सब इस लेक्चर से बहुत अच्छे से अभी तक समझ चुके हैं कि क्या-क्या रीजन रहेगा कि जीडीपी कम रहेगी, याद रखिएगा।
फिर उसके बाद उन्हीं को अब तीन पॉइंट्स में यहां पर डिफाइन कर दिया गया है, जिससे कि और अच्छे से क्लियर हो जाए कि 2023 में जीडीपी हमारी कम रहेगी, उसके पीछे क्या रीजन है। तो हमने पीछे पूरा एनालिसिस कर लिया, लेकिन तीन विशेष कारणों को यहां चिन्हित कर दिया गया जिससे आपको अच्छे से याद हो जाए। और इसका एक फायदा और होगा, जब बजट और सर्वे आप पढ़ेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। सबसे बड़ी बात होती है कि सर्वे और बजट पढ़ना नहीं, according to UPSC aspirant, civil services aspirant, वो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है इकोनॉमिक सर्वे। ठीक है, अब तीन बड़े कारक जो 2023 में भारत की आर्थिक समृद्धि को नीचे खींच सकते हैं। पहला है economy is already losing momentum, अर्थव्यवस्था पहले ही गति खो रही। क्या है? अर्थव्यवस्था पहले ही गति खो रही, बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। 2022-23 का जो फाइनेंशियल ईयर है तो उसके छह महीने अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, इन छह महीनों में जीडीपी की समृद्धि थी 10%। लेकिन जो अब यानी वर्तमान छमाही चल रही है, इकोनॉमी का जो सेकंड हाफ चल रहा है यानी अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च, इसमें अनुमान है कि जीडीपी 4.5% की दर से ही बढ़ेगी। तो इसका मतलब है इकोनॉमी गति खो रही है, पहला यह है। दूसरा क्या कहा जा रहा है, इकोनॉमी इज ऑलरेडी, सॉरी, दूसरा क्या है कि यहां पर महंगाई अभी पूरी तरह दूर नहीं हुई है, आरबीआई की सख्त मौद्रिक नीति आएगी। तो वही बात जो मैंने पीछे बताई कि एक तो मुद्रास्फीति है, लोगों के पास पैसा नहीं है, नंबर वन। दूसरा कि आरबीआई टाइट मॉनेटरी पॉलिसी अभी लेकर के आएगा, तो उसके कारण क्या होगा, फिर लोगों के हाथ में पैसा नहीं रहेगा क्योंकि ऋण लेना महंगा हो जाएगा। तो इन दो कारणों से जीडीपी पर सीधा सीधा इंपैक्ट पड़ेगा, मैंने स्टार्टिंग में ही सब बता दिया आपको। और फिर इसके बाद है वही जो वैश्विक मंदी है इस समय संपूर्ण विश्व में, और उसका इंपैक्ट हिंदुस्तान पर भी पड़ेगा। अरे भाई, विश्व में अमेरिकन फेडरल रिजर्व जब मॉनेटरी पॉलिसी को टाइट करेगा इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, तो उसका इंपैक्ट इंडिया पर भी पड़ता है, संपूर्ण विश्व पर पड़ता है। तो एक वैश्विक मंदी की कंडीशन है जिसका इंपैक्ट इंडिया पर भी पड़ेगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो क्रिसिल का रिसर्च यहां पर पब्लिश किया गया जिसमें उसने कहा कि विश्व की इकोनॉमियां एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं, ग्लोबल वर्ल्ड है, तो किसी भी हिस्से में मंदी रहेगी उसका इंपैक्ट संपूर्ण विश्व पर पड़ेगा। और अभी तो वैश्विक स्तर पर ही मंदी है तो उसका इंपैक्ट हिंदुस्तान पर पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। तो यही सारी बातें हैं। एग्जाम्पल दिया गया है विश्व की मंदी का। अमेरिका में जीडीपी की जो वृद्धि होगी देख सकते हैं 2022 में 1.8% रही, 2023 में उसमें 0.1% ग्रोथ होगी, यानी वो गिरावट को प्रदर्शित कर रहा है। अब आप देख सकते हैं क्रिसिल ने अनुमान लगाया है कि 2023-24 में इंडिया की जीडीपी 6% ही बढ़ेगी। नोमुरा रिसर्च ने 2023 में जीडीपी की केवल 5% की ग्रोथ रेट बताई है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अब इसके बाद जरा देखिएगा, एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा, कहावत होती है ना, एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा, ठीक है, और एक और कहावत होती कोढ़ में खाज, दोनों कहावतों को आप, तो यहां कहा गया कि ये जो धीमी वृद्धि है यानी जीडीपी अगर कम है, एक तो इन्फ्लेशन है, ऊपर से हमने पढ़ा जीडीपी कम है, जीडीपी अगर कम है तो उसका इंपैक्ट क्या होगा, अब आप यहां से देखिए, यानी जब समृद्धि दर कम होगी तो बेरोजगारी बढ़ेगी कि नहीं, पहले से ही बेरोजगारी है, बेरोजगारी बढ़ जाएगी। अब अगर बेरोजगारी बढ़ेगी तो ये जो बेरोजगार है इनकी क्रय शक्ति कम होगी कि नहीं होगी, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं ये जो बेरोजगार हैं तो ये सब कौन होती है, हाउस होल्ड सेक्टर के होते हैं, घरेलू क्षेत्र के, ये कोई डिमांड ही नहीं कर पाएंगे। तो फिर से इकोनॉमी पर साइक्लिक इंपैक्ट पड़ेगा। और फिर उसके बाद कहा गया कि अगर जीडीपी कम होगी तो एक बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा, यानी जो गवर्नमेंट का रेवेन्यू कलेक्शन है, जो राजस्व संग्रहण है, वो भी कम होगा, और अगर उनका रेवेन्यू जो कलेक्शन है वो कम होगा तो स्वाभाविक उनका बजट घाटा या हम कहें राजकोषीय घाटा भी क्या रहेगा, असंतुलित रहेगा। तो अब हम चेक करेंगे कि जो बजट आएगा अगर राजकोषीय घाटा असंतुलित है, ऑब्वियस असंतुलित तो हमेशा ही रहता है, असंतुलित रहेगा तो हम वहां देखेंगे कि क्या यही डिस्कशन किया गया है। तो ये रहा टॉपिक, आई होप आपको मजा आया होगा। एक अच्छी समझ के लिए इसको आपको कराया गया जिससे हम इंडिया की इकोनॉमी पर एक अच्छी पकड़ बनाए रखें। आज रात को साढ़े नौ बजे मिलूंगा डीडी बसु इंडियन पॉलिटी पे, आप लोग जुड़ सकते हैं। Why the government ought not to intervene with Amul, सरकार को अमूल के मामले में दखल क्यों नहीं देना चाहिए। तो यहां पर मैं आपसे बातचीत करने वाला हूं अमूल के डेवलपमेंट मॉडल का, जहां पर इन्होंने चर्चा ये की है कि पहले तो न्यूज एक बार देख लीजिए, फिर आते हैं उसके बाद बात करते हैं, ठीक है। चर्चा में क्यों है ये, तो अब आप देखिए आर एस सोढ़ी साहब थे, ये सोमवार यानी कल उन्होंने Gujarat cooperative milk marketing federation GCMMF के प्रबंध निदेशक मैनेजिंग डायरेक्टर के पद से इस्तीफा दे दिया और GCMMF के पास ही अमूल ब्रांड का स्वामित्व, यानी जो ये आप अमूल देखते हैं, ये जो अमूल है प्रोडक्ट, इसका जो स्वामित्व है वो किसके पास है, इसी फेडरेशन के पास है, GCMMF यानी Gujarat cooperative milk marketing federation. तो इसका मतलब अमूल ब्रांड इसी के अंतर्गत आता है। ये पूरी न्यूज हर अखबार में इस समय छाई रही है। उनकी जगह आए हैं मिस्टर जयन मेहता।
ठीक है, तो यहां पर एडिटोरियल राइटर ने पकड़ा है कि सोढ़ी ने 40 साल तक अमूल की सेवा की। यह स्पष्ट नहीं, यानी अभी तक यह स्पष्ट नहीं कि सोढ़ी ने इस्तीफा दिया या उन्हें उनके ऊपर राजनीतिक दबाव डाल करके उन्हें बाहर किया गया। तो वो ये कहते हैं कि 9 जनवरी को जो जीसीएमएमएफ के चेयरमैन साहब हैं और जो वाइस चेयरमैन है, यानी इस कोऑपरेटिव सोसाइटी के Gujarat cooperative milk marketing federation GCMMF के चेयरमैन और इसके वाइस चेयरमैन ने जिस लैंग्वेज का इस्तेमाल उनको हटाने के लिए किया है, वो मतलब कहीं न कहीं ये दिखाता है कि उनको सद्भावना के साथ नहीं हटाया गया है। तो लिखा गया है एमडी के रूप में आपकी सेवाओं को तत्काल प्रभाव से समाप्त किया जा रहा है। अब देखिएगा, your services as MD are being terminated with immediate effect. तो इसी मतलब लैंग्वेज को पकड़ करके एडिटोरियल राइटर ने कहा कि ये जो भाषा इस्तेमाल की गई इससे तो यही लगता है कि उन्होंने स्वेच्छा से पद नहीं त्यागा है और उनके ऊपर दबाव डाल करके उनको हटा दिया गया है। ये यहां पर एक बात है। अभी एग्जाम में इसको आपको यूज नहीं करना है कि उनको हटा दिया गया समथिंग समथिंग, कोई मतलब नहीं। फिर इन्होंने जो चर्चा की वो महत्वपूर्ण है। चर्चा उन्होंने ये की है दो चीजों की। आप चाहें तो एडिटोरियल को बिल्कुल पढ़े भी ना, बस दो बातें अगर आपके दिमाग में है तो आप बहुत अच्छे से इसको टैकल कर सकते हैं। ठीक है, दो बातें क्या हैं, पहली बात और दूसरी बात, जरा इसको समझिएगा। तो जो पहली बात है, इन्होंने कहा है कि आज अमूल अगर देश का सबसे बड़ा ब्रांड बन पाया है और केवल अमूल ब्रांड नहीं बना है, ये जिन किसानों से दूध खरीदता है उन किसानों को अधिकतम लागत पर ये खरीदता है, यानी उन किसानों को अधिकतम राशि देता है, यानी किसानों की आय को ये बड़ी मात्रा में बढ़ा रहा है। तो आज अमूल देश का एक सबसे विश्वसनीय ब्रांड बन पाया है, नंबर वन। दूसरा, यह किसानों को उनके दूध की उचित कीमत दे पाया है, जो विश्व मतलब हिंदुस्तान के अन्य किसी भी राज्य में उतनी अच्छी कीमत किसानों मतलब जो दूध उत्पादक किसान है उनको नहीं मिलती। तो ये जो हो पाया उसके पीछे दो रीजन जिम्मेदार रहे कि अमूल का जो चरित्र है, यानी ये जो सोसाइटी है Gujarat cooperative milk marketing federation, तो यह राजनीति से दूर रहा, यानी इसमें पॉलिटिकल इंटरवेंशन, राजनीतिक हस्तक्षेप नहीं हुआ है, नंबर वन। और दूसरा, इसमें ब्यूरोक्रेटिक हस्तक्षेप यानी रेड टेपिज्म या लाल फीताशाही नहीं रही। ये, ये जो सोसाइटी है इस पे ये इन दोनों चीजों का असर नहीं रहा है, इसलिए इसने बेहतर परफॉर्म किया है। बाकी देश की अन्य सोसाइटियों में पॉलिटिकल इंटरवेंशन है और वहां पर आईएएस अधिकारी होते हैं इसके प्रशासक, तो इसके कारण से अगर आप देखें तो जैसा प्रदर्शन अमूल का रहा वैसा देश की किसी भी मिल्क सोसाइटी का नहीं रहा है।
तो यहां पर यही सिखाया गया है इस एडिटोरियल में कि पॉलिटिकल इंटरवेंशन और रेड टेपिज्म प्रोडक्शन को कम कर देते हैं, यही बात सिखाई गई। तो मैंने इस पर एक क्वेश्चन बना दिया गया है। अब डायरेक्ट इनडायरेक्ट आए ना आए उससे मतलब नहीं है, कम से कम आपकी सोच का दायरा यहां पर बड़ा करने की कोशिश हो रही है। तो पहली कोशिश है जीएस थ्री इकोनॉमिक्स में भारतीय अर्थव्यवस्था में संसाधनों को जुटाना यहां से। अब आता है in order to double farmers income we need a model based on Amul dairy cooperative federation analyse. किसानों की आय दोगुनी करने के लिए हमें अमूल डेयरी सहकारी संघों पर आधारित एक मॉडल की आवश्यकता है, विश्लेषण करें। यानी किसानों की आय अगर हम दोगुनी करना चाहते हैं तो हमें अमूल मॉडल की जरूरत है। तो एक पैराग्राफ यहां पर आएगा जिसके आधार पर आप यह देख पाएंगे कि किसानों की आय दोगुनी करने में अमूल डेयरी मॉडल को पूरे देश में व्यापक स्तर पर अपनाए जाने की आवश्यकता। अब जरूरी नहीं कि हर जगह अमूल अमूल अमूल, यानी जो भी डेयरी प्रोडक्ट हमारे हैं, जो भी डेयरी में कोऑपरेटिव सोसाइटीज काम कर रही हैं, उन सबको इसी मॉडल के आधार पर डेवलप किया जाए, यहां पर यह बात कही जा रही है। तो किसानों की आय बढ़ेगी। तो पहला पॉइंट आपको यह याद रखना है, किसानों की आय बढ़ेगी। तो सबसे पहले मैं सिखा देता हूं किसानों की आय कैसे बढ़ेगी, वो आप समझिएगा। न्यूज आपको पता लग गई है, याद रखिएगा। एमडी के रूप में, यानी जब तक वो एमडी रहे हैं मिस्टर सोढ़ी 12 वर्षों के दौरान, ये जो जीसीएमएमएफ है इसका कारोबार आप देख सकते हैं लगभग 6 गुना बढ़ गया है। ठीक है, तब आप देख सकते हैं। ठीक है, और पिछले 20 वर्षों में जीसीएमएमएफ के जिला दुग्ध संघों द्वारा, यानी जीसीएमएमएफ का की इकाइयां काम करती हैं डिस्ट्रिक्ट्स में, ये तो पूरे राज्य के लिए है, ये जीसीएमएमएफ क्या है, पूरी राज्य के लिए है, और जिला दुग्ध संघ है जो डिस्ट्रिक्ट में काम करते हैं। तो ये कहा जा रहा है कि जब जब ये अध्यक्ष रहे हैं तो जिला दुग्ध संघ को जो भी मतलब भुगतान किया जाता है वो बहुत ज्यादा किया जाता है, यानी प्रति केजी जो फैट होता है उसके लिए जब इन्होंने ज्वाइन किया तो प्रति केजी जो दूध उत्पादक होते हैं उनको 184 रुपए दिया जाता था, अब बढ़ करके 820 हो गया। आप यहां से देख सकते हैं। अगर आप इस फैक्ट को नहीं भी याद रखना चाहते हैं तो मत याद रखिएगा। अब आगे वाला इंपॉर्टेंट है, अमूल का फुल क्रीम दूध का यहां एग्जाम्पल दिया गया जिसमें 6% वसा होता है। वर्तमान में दिल्ली में तिरसठ रुपए प्रति लीटर मिलता है।
इसमें जो प्रोड्यूसर है उसका हिस्सा करीब पचास रुपए या अस्सी फीसदी, अस्सी फीसदी से ज्यादा, मैं यही आपको सिखाने जा रहा था, मतलब यही बताने जा रहा था कि तिरसठ रुपए प्रति लीटर में से अस्सी परसेंट पैसा जो किस, जो दूध का उत्पादन कर रहे हैं उनका है, यानी जो अमूल को दूध दे रहे हैं उनका है। तब आप देख सकते हैं अस्सी फीसदी से ज्यादा। दूसरे शब्दों में जीसीएमएमएफ ना केवल किसानों के दूध की प्रक्रिया और विपणन में मदद कर रहा है, यानी बल्कि उन्हें उपभोक्ता रुपए में उच्चतम संभव हिस्सा भी दे रहा है। जरा ध्यान रखिएगा, यानी जीसीएमएमएफ का जो मॉडल है ये किसानों को दूध यानी निकालो और उसके बाद ला करके बेचो, हर जगह उसने अपने सेंटर्स लगा रखे हैं, यानी किसानों को दूध उत्पादन से लेकर के बेचने तक का पूरा एक सिस्टम दिया। उसके साथ उपभोक्ता से जितना रुपया वसूलता है उसका अधिकतम हिस्सा भी दूध उत्पादक किसानों को मिलता है। तो आप देख सकते हैं इसका मतलब है अमूल मॉडल में वो क्षमता है कि जब वह तिरसठ रुपए का अस्सी परसेंट किसानों को दे रहा है तो इसका मतलब इसमें वो क्षमता है कि ये किसानों की आय दुगनी कर सकता है। तो किसानों की आय दुगनी करने पर कोई भी पॉइंट आज के बाद डील करिएगा, एक पैराग्राफ आप यहां पर इसको डाल दीजिएगा। क्या करिएगा, एक पैराग्राफ आप यहां पर डाल दीजिएगा कि अगर हम अमूल के मॉडल को अपनाएं तो दूध मतलब दुग्ध उत्पादन की तरफ किसानों को यानी पशुपालन की तरफ किसानों को हम आगे बढ़ाएं और उसके बाद उनको अधिकतम इनकम होगी, उनकी अधिकतम इनकम होगी और उनकी आय दोगुनी हो जाएगी। अब अगला टॉपिक आता है सरकारी नीतियों और विभिन्न क्षेत्रों में विकास के लिए हस्तक्षेप और उनके अभिकल्पन तथा कार्यान्वयन के कारण उत्पन्न विषय, government policies and interventions for development in various sectors and issue arising out of their design and implementation. अब सरकारी नीतियों और विभिन्न क्षेत्रों में विकास के लिए हस्तक्षेप, तो गवर्नमेंट पॉलिसीज, ये गवर्नमेंट की पॉलिसीज है, किसको रखना है किसको हटाना है, सरकारी हस्तक्षेप है। अब हम यहां पर पढ़ते हैं एक प्रश्न, डू यू थिंक, ये केवल आपको समझाने के लिए, ये क्वेश्चन मैं खुद कह रहा हूं, डायरेक्ट आने वाला नहीं, ये वाला वो तो आ सकता है, तो उसमें एक पैराग्राफ आपको यूज करना, ये पूरा आ नहीं सकता, लेकिन इसमें हमें यूज करना। Do you think political intervention and red tapism hinders economic development, क्या आपको लगता है कि राजनीतिक हस्तक्षेप और लाल फीताशाही आर्थिक विकास में बाधक है? तो यहां पर यही बताया गया है अमूल मॉडल का एग्जाम्पल दे करके। तो आप यहां पर लिख सकते हैं कि अमूल मॉडल की सफलता, उसका एक ब्रांड के रूप में पूरे देश में व्यापक स्वीकृति, इसके साथ साथ दुग्ध क्रांति में इसकी भूमिका, ऑपरेशन फ्लड में वर्गीस कुरियन की भूमिका, यह इस बात का प्रमाण है कि अगर हम ब्यूरोक्रेसी से, राजनीतिक हस्तक्षेप से संस्थाओं को बचा पाने में कामयाब होते हैं तो वह अधिकतम लाभ के सिद्धांत पर काम कर सकते हैं। यहां पर यही बताया गया है। तो बस आप ध्यान रखिएगा, अगर प्रश्न आता है तो टैकल करिएगा, अदरवाइज मत करिएगा। और उसके साथ साथ निबंध किसी संस्था का चरित्र चित्रण उसके नेतृत्व में प्रतिबिंबित होता है। Character of an institution is reflected in its leader. अब मैं इसको आगे समझाने वाला हूं। 2015 में आया था, अभी जब इसके जो लीडर थे, ठीक है, तो उनके बारे में जब बताऊंगा तब आपको अच्छे से समझ में आ गया। यानी Gujarat cooperative milk marketing federation के जो संस्थापक रहे हैं, अभी उनके स्टेटमेंट बताऊंगा, तब आपको इस प्रश्न को लिखने में मदद मिलेगी। तो ये सारी न्यूज आपको पता लग गया, ये सारी बातें पता लग गया। अब आता है कि ये सब कैसे संभव हो पाया, यानी ये जो किसानों को अधिकतम लाभ दे रहा है, दूध का जो ब्रांड है वो देश में सर्वस्वीकृत है, ऐसा क्यों हो पाया? तो कहा गया है ये इसलिए हो पाया because of the professional management, यानी व्यावसायिक प्रबंधन। क्या है? व्यावसायिक प्रबंधन, याद रखिएगा। व्यावसायिक प्रबंधन के लिए हमेशा एक टीम चाहिए। क्या चाहिए? एक अच्छी टीम चाहिए। तो अमूल का जो मॉडल है उसमें जो टीम चुनी गई है, तो इसके एक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होते हैं और उनकी टीम होती है, याद रखिएगा। और ये जो टीम होती है वो चूज की जाती है, याद रखिएगा, ठीक है ना। क्या होती है? Elected board of directors, elected board of directors यानी निर्वाचित निदेशक मंडल होते हैं। इसमें विपणन और वित्त के पेशेवर होते हैं, परियोजना के इंजीनियर होते हैं, पशु चिकित्सक होते हैं, कृषि विज्ञानी होते हैं, न्यूट्रिशन के विशेषज्ञ होते हैं, याद रखिएगा। तो यहां पर यह कहा गया है कि अमूल का जो ऑर्गेनाइजेशनल मॉडल है यह बेस होता है इलेक्टेड बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और ऑपरेट किया जाता है through a chief executive and his team. तो एक तो इसमें आप देख सकते हैं किसी भी प्रकार के राजनीतिक हस्तक्षेप की या प्रशासनिक हस्तक्षेप की गुंजाइश नहीं है। दूसरे, इसमें जो है सारे विशेषज्ञ शामिल होते हैं, यानी कोई पोषण पर विशेषज्ञ है, कोई एग्रीकल्चर का साइंटिस्ट है, कोई पशु चिकित्सक, कोई परियोजना इंजीनियर। तो विशेषज्ञों की एक टीम होती है, इसी को कहा गया प्रोफेशनल मैनेजमेंट। तो राइटर कहते हैं इसी मॉडल ने जीसीएमएफ को राज्य डेयरी सहकारी संघों से अलग बना दिया। बड़ा इंपॉर्टेंट अब आ गया पॉइंट वही कि भाई राजनीतिक हस्तक्षेप और लाल फीताशाही किस प्रकार से हमारे लिए हानिकारक होते हैं, तो यही कहा गया। ये जो व्यावसायिक प्रबंधन है, जो चीफ एग्जीक्यूटिव और उसकी टीम के नेतृत्व में यहां पर काम होता है, जो इतने विशेषज्ञ हैं, जिसमें राजनीतिक और प्रशासनिक हस्तक्षेप नहीं है, तो इसी कारण से ये सफल है। और यहां पर कहा गया स्टेट के जो डेयरी कोऑपरेटिव फेडरेशंस होते हैं, इनकी तुलना में जीसीएमएमएफ बहुत अच्छा काम कर रहा है, स्टेट वाले अच्छा काम नहीं कर पा रहे हैं, याद रखिएगा। अब ये आप यहां पर बताया गया ऐसा क्यों होता है, तो यहां बताया गया कि जो स्टेट के डेयरी कोऑपरेटिव्स होते हैं, ठीक है ना, उसमें जो एमडी होता है, मैनेजिंग डायरेक्टर होता है, वो यूजुअली आईएएस ऑफिसर होता है, जो सेक्रेटरी यानी सचिव, जो सेक्रेटरी ऑफ एनिमल हस्बेंड्री और डेयरिंग डिपार्टमेंट को रिपोर्ट करता है। अब आप देख सकते हैं, यानी यहां पर भी सरकार की भूमिका और यहां पर प्रशासनिक अधिकारी यानी रेड टेपिज्म। तो यहां पर क्या है, लाल फीताशाही की पूरी पूरी भूमिका दिखाई पड़ जाती है, याद रखेगा। अर्थात किसानों के प्रति ना तो उनके बोर्ड और ना ही प्रबंधक जवाबदेह हैं। अब जरा ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, राज्य डेयरी सहकारी समितियों में क्या होता है, जीसीएमएमएफ के आ, से अलग प्रबंध निदेशक आमतौर पर आईएएस अधिकारी होते हैं, जो जिम्मेदार किसके प्रति होते हैं, पशुपालन और डेयरी विभागों के सचिवों को रिपोर्ट करते हैं, यानी उनको अपने से शीर्ष अधिकारियों को रिपोर्ट करना। इसका मतलब वो किसानों के प्रति जिम्मेदार नहीं है, तो इसीलिए ध्यान रखिएगा इनका परफॉर्मेंस कमजोर है। जबकि जीसीएमएफ क्या है, इसका जो मॉडल है यह किसानों के प्रति जवाबदेह है और उसी के परिणाम स्वरूप किसान 80% प्रति लीटर से, मतलब प्रति लीटर 80% से ज्यादा लाभ अर्जित कर रहे हैं अमूल में, और यहां पर नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। अब फिर यहां पर बताया गया है कि अमूल के जो संस्थापक थे उनमें से एक नाम था मिस्टर त्रिभुवन दास पटेल। वह उस समय, ठीक है, कांग्रेस पार्टी से संबंधित थे, लेकिन उन्होंने उसी समय कहा गया था कि अमूल के इस मॉडल में राजनीति का हस्तक्षेप बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, राजनीति का हस्तक्षेप बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, ये उनका स्टेटमेंट था। और उन्होंने कहा था इसका जो मैनेजमेंट होना चाहिए वो प्रोफेशनल होना चाहिए। क्या होना चाहिए? प्रोफेशनल होना चाहिए, याद रखिएगा। अगर अमूल में राजनीतिक हस्तक्षेप आता तो यह एक सरकारी विभागीय उपक्रम बन जाता, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बन जाता, जैसे सरकारी विभाग काम करते हैं। तो पहले से ही इसके संस्थापकों ने, उसके बाद वर्गीस कुरियन ने इसके व्यावसायिक स्वरूप को सामने रखा, जिसका परिणाम रहा कि आज एक बहुत सफल सिस्टम के रूप में हमारे सामने आया है, याद रखेगा। और इसमें साफ-साफ कहा गया है इसका एक बोर्ड होगा जो ना तो स्वतंत्र है और ना ही अपने अंतिम किसान शेयर धारकों के प्रति जवाबदेह है, याद रखेगा।
उन्होंने कहा था राजनीतिक हस्तक्षेप को अमूल से दूर रखा जाए। बस सिंपल आप ये मानिए कि राजनीतिक हस्तक्षेप से दूर रखना है, बहुत ज्यादा इसमें डीप में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। और अमूल मॉडल क्या कर रहा है, किसानों का सशक्तिकरण कर रहा है, ठीक है। उत्पादकों के द्वारा यह नियंत्रित है, यानी जो दूध उत्पादन कर रहे हैं उनकी इसमें केंद्रीय भूमिका है, और शायद यही कारण है कि अमूल भारत में श्वेत क्रांति का नेतृत्व करने में सक्षम हो पाया है। तो I hope आप इसको अच्छे से समझ पाए हैं और एक दो विचार दिमाग में आए हैं, कम से कम राजनीतिक हस्तक्षेप, रेड टेपिज्म जो अन्य डेयरी संघों में है लेकिन अमूल में नहीं है, तो आपको इसको कहीं न कहीं एग्जाम्पल के रूप में आप इसको डाल सकते हैं, कोट कर सकते हैं, ठीक है। तो इंडियन पॉलिटी रात को साढ़े नौ बजे डीडी वासु आप लोग मिलिएगा। अब आते हैं India and the new global order, Bharat और नई वैश्विक व्यवस्था। तो ये क्या है, भारत और नई वैश्विक व्यवस्था। इसमें ग्लोबल साउथ जो समिट हुई थी वर्चुअल, जिस पर मैंने आप लोगों को कल और परसों भी कराया था, तो उसी विषय पर लिखा गया, लेकिन इसमें थोड़े पॉइंट अच्छे आए थे। जैसे उस एडिटोरियल में सारे पॉइंट आ नहीं पाए थे कि भारत ने किन किन विषयों पर वर्चुअल ग्लोबल साउथ मीटिंग में फोकस किया था जी ट्वेंटी के अंतर्गत। तो यहां पर वो सारे पॉइंट हैं, इसलिए मैंने एक बार और करा दिया क्योंकि जी ट्वेंटी से संबंधित सारी चीजें मैं आपको कराना चाह रहा हूं। तो G S two I R में जी ट्वेंटी है ही है, तो आप कहीं से भी इसको यूज कर सकते हैं। महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं जी ट्वेंटी उसमें आ जाएगा, भारत के हितों पर विकसित विकासशील देशों की नीतियों का इंपैक्ट दोनों में आएगा। अब यहां पर मैंने एक मॉडल ऐसे लगाया है, आपको हो सकता है ये लगे कि मैंने क्यों लगाया, तो क्यों लगाया इससे पहले आते हैं, देखते हैं कि ये एडिटोरियल किस बात पर लिखा गया, खबर क्या है। तो यहां खबर वही है जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी पढ़ाया, लेकिन बारह और तेरह जनवरी को दो दिवसीय voice of global south summit Bharat ने आयोजित की जी ट्वेंटी के तत्वाधान में। यह वर्चुअल समिट थी। ग्लोबल साउथ के एक सौ पच्चीस देशों के नेताओं और मंत्रियों ने इसमें भाग लिया। ग्लोबल साउथ का मतलब ये सारे देश जो विकासशील हैं, अल्प विकसित हैं, ये सारे देश यानी ग्लोबल साउथ के, जिसके बारे में आप लोगों को याद होगा मैंने बताया भी था कि विकास के आधार पर उत्तर और दक्षिण के रूप में विश्व का विभाजन जर्मनी के चांसलर उन्नीस सौ अस्सी के दशक में आ, मिस्टर बिली ब्रांट ने किया था, ठीक है। ये सब मैंने आपको बताया हुआ था। तो खबर क्या है आपको पता लग गया, ग्लोबल साउथ के एक सौ पच्चीस देशों के नेताओं और मंत्रियों ने भाग लिया, और जो भाग लिया इसकी जो थीम थी वो इंपॉर्टेंट है। समिट में क्या मुद्दा उठाया गया यही मैंने निबंध के रूप में बना दिया। यही देखिए हर एडिटोरियल में सब कुछ नहीं मिलता, पीछे हम लोगों ने इससे रिलेटेड एडिटोरियल किया था, लेकिन इसमें जो थीम उन्होंने उठाई भारत के प्रधानमंत्री ने, वह थीम किसी भी एडिटोरियल में नहीं थी। और मेरी आदत है कि जब तक आपको कोई भी चीज कंप्लीटली ना करा दूं तब तक मन मानता नहीं। केवल इसी एक पॉइंट के लिए यह एडिटोरियल मैंने रखा है। पढ़ने के बाद मुझे ये महसूस हुआ कि यार ये वाला पॉइंट तो रह गया बच्चों का, और इन्होंने कहा है voice of global south summit में मानव केंद्रित वैश्वीकरण का आह्वान किया है, ह्यूमन सेंट्रिक ग्लोबलाइजेशन ये वर्ड है, यानी भूमंडलीकरण हो लेकिन उसका केंद्र मानव केंद्रित है, यानी मानव केंद्र में। तो ग्लोबल साउथ समिट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो यह नारा दिया ह्यूमन सेंट्रिक ग्लोबलाइजेशन का, इसी को मैंने आपके लिए निबंध बना दिया। क्या बना दिया है? निबंध बना दिया, ह्यूमन सेंट्रिक ग्लोबलाइजेशन, मानव केंद्रित वैश्वीकरण। अब आप यहां से समझ सकते हैं क्या है मानव केंद्रित वैश्वीकरण। तो अब फ्यूचर में आप यहां से तैयारी कर सकते हैं और अच्छे से इस विषय पर निबंध लिख सकते हैं। कैसे, यानी इसको मैं खोलने जा रहा हूं। जो जो बातें मोदी जी ने कही है, जो जो मुद्दे उठाए गए हैं वही है मानव केंद्रित वैश्वीकरण। तो मैं कहता हूं अगर डायरेक्ट इस पर कोई क्वेश्चन नहीं भी आ रहा है तो भी अगर हम भारत को एज अ ग्लोबल लीडर के रूप में दिखा रहे हैं तो कितना अच्छा पॉइंट है कि हाँ भाई, भारत ग्लोबल लीडर के रूप में अपने आप को स्थापित कर रहा है। बहुत से पॉइंट आप लिखिए, उसमें एक पॉइंट यह भी लिखिए कि ग्लोबल साउथ समिट में जो कि भारत ने जी ट्वेंटी की अपनी अध्यक्षता के दौरान एक वर्चुअल समिट की थी जिसमें 125 से ज्यादा देशों ने भाग लिया ग्लोबल साउथ के, उसमें भारत ने मानव केंद्रित भूमंडलीकरण की बात की थी। यह जो मानव केंद्रित भूमंडलीकरण की अवधारणा है यह दिखाती है कि भारत विश्व का नेतृत्व मानवता के आधार पर करना चाहता है। किसके आधार पर? मानवता के आधार पर। तो एक पॉइंट आप वहां पर डाल सकते हैं। तो मानव केंद्रित वैश्वीकरण, इसीलिए मैंने इस टॉपिक को कराया। आप लोगों को अच्छा भी लगना चाहिए कि मैंने ये टॉपिक करा दिया था, चाहता तो इसको ना कराता, लेकिन केवल एक वर्ड के लिए कि मान लो आ गया तो कम से कम आप एक दो पॉइंट लिख सकते हैं। एक दूसरा, जैसे 2019 में आपसे प्रश्न पूछा यूपीएससी में, प्रश्न पूछा कि भारत अब जो है पिछड़े राष्ट्रों का नेता नहीं है, अब वह ग्लोबल लीडर के रूप में अपने आप को स्थापित कर चुका है। ऐसा प्रश्न पूछा था, मैं उसकी थीम आपके सामने बता रहा हूं। तो अब पिछड़े राष्ट्रों का मुखिया ही नहीं है वो, अपितु वैश्विक लीडर के रूप में अपने आप को स्थापित कर चुका है। तो वैश्विक लीडर के रूप में अगर अपने आप को सेटल कर चुका है या कर रहा है तो उसके पॉइंट तो बताने पड़ेंगे, कौन कौन से ऐसे पॉइंट हैं जो वैश्विक लीडर के रूप में इंडिया को एक स्थान दे रहे हैं। तो उसमें भी यानी यह जो जी ट्वेंटी में ग्लोबल साउथ समिट हुई है वर्चुअल, उसमें जो मानव केंद्रित भूमंडलीकरण की बात कही गई है उसको आप यहां पर कोट कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। तो ये हो गया यहां पर आगे मानव केंद्रित वैश्वीकरण, ठीक है। तो मानव केंद्रित वैश्वीकरण का अर्थ क्या है, तो उन्होंने जो बोला है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब होता है जो कि क्लाइमेट क्राइसिस को क्रिएट ना करे, डेप्ट क्राइसिस को क्रिएट ना करे, बड़ा महत्वपूर्ण। यानी मानव केंद्रित वैश्वीकरण का मतलब हो गया एक ऐसा वैश्वीकरण जो जलवायु संकट को ना पैदा करे और जो ऋण संकट को पैदा ना करे। जलवायु संकट, इसका मतलब।
जलवायु संकट को पैदा करने में जिसकी सबसे बड़ी भूमिका है वो स्वीकार करे। तो विकसित राष्ट्रों के यानी उत्तर के देशों की सबसे बड़ी भूमिका वो इस बात को स्वीकार करें और सिद्धांत एक हो, सामान्य सिद्धांत हो कि ग्लोबल वार्मिंग पर नियंत्रण सभी को मिलकर के करना, लेकिन विभेदीकृत व्यवहार हो कि जिसकी जिम्मेदारी ज्यादा हो अपनी ज्यादा भूमिका निभाए। भारत यह कहना चाह रहा, उसके साथ साथ क्या कह रहा है, डेप्ट क्राइसिस ना हो, ऋण का संकट ना हो, यानी विकासशील राष्ट्र अल्पविकसित राष्ट्र जो ऋण अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से चाहते हैं या बायलेटरल द्विपक्षीय रूप से विभिन्न देशों से सस्ती दर पर जो ऋण चाहते हैं वो मिले, और ऋण देने के बाद उनके ऊपर एक नए प्रकार की औपनिवेशिक मानसिकता ना डाली जाए। इसी को बोला गया है मानव केंद्रित भूमंडलीकरण। I hope आप इसको समझ गए होंगे, इसको बहुत अच्छे से लिख लीजिएगा, ये अच्छा पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। पीएम मोदी ने कहा कि देशों को क्या करना चाहिए, यानी मानव केंद्रित वैश्वीकरण में देख सकते हैं ग्लोबल साउथ की प्राथमिकताओं पर प्रतिक्रिया दें, यानी उत्तर के देश ग्लोबल साउथ के देशों में शिक्षा, स्वास्थ्य, पोषण, इन सब पर फोकस करें। सामान्य लेकिन विभेदित जिम्मेदारियों के सिद्धांत को पहचानें। सामान्य यानी recognise the principle of common but differentiated responsibilities. इसका मतलब क्या है कि जैसे एग्जाम्पल है कि जलवायु परिवर्तन सभी देश मिल करके काम करें, लेकिन जिसने ज्यादा कार्बन उत्सर्जन किया उसकी जिम्मेदारी ज्यादा हो, तो ये देख सकते हैं आप। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय कानून और क्षेत्रीय संप्रभुता का सम्मान किया जाए, जैसे चाइना है अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन करता है, या अभी अमेरिका ने ही डब्ल्यूटीओ के जो भी निर्णय थे उसको एल्यूमिनियम और स्टील पर जो उसने टैरिफ लगाया है उसके संदर्भ में डब्ल्यूटीओ के डिसीजन के विरुद्ध गया। चाइना हमेशा ही जाता है, ठीक है, और क्षेत्रीय संप्रभुता जैसे एलएसी वगैरह पर अटैक कर दे रहा है तो उसका सम्मान करें, और संयुक्त राष्ट्र सहित अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों में सुधार, तो इसको प्लीज याद रखिएगा, इसीलिए मैंने इस टॉपिक को यहां पर लगाया है। ये सारे पॉइंट भारत को ग्लोबल लीडर के रूप में स्थापित करते हैं। इसके साथ साथ मोदी जी ने फोर आर एस का फार्मूला भी दिया। पहला आर है रिस्पॉन्ड, दूसरा है रिकॉग्नाइज, तीसरा है रिस्पेक्ट और चौथा है रिफॉर्म। इसको भी आप याद रख लीजिएगा। ग्लोबल साउथ में जो भी चुनौतियां उससे निपटने के लिए उन्होंने ये चार फार्मूला दिया है। उन्होंने क्या कहा कि हमें मिलकर प्रतिक्रिया करनी चाहिए, मिलकर समस्याओं को पहचानना चाहिए, हमें एक दूसरे को सम्मान देना चाहिए और हमें सुधार करना चाहिए और इसके लिए विश्व का आह्वान करना चाहिए। ये सारी बातें हैं, बट जो इंपॉर्टेंट था वो मैंने आपको बता दिया, याद रखिएगा। तो ये एक भारत का बहुत महत्वपूर्ण प्रयास रहा, लेकिन यहां पर चुनौतियां कहा गया।
ये तो हो गया प्रयास, आप इसको लिख लीजिएगा, अच्छा पॉइंट थे, मतलब अच्छे पॉइंट थे ये, सॉरी। और अब यहां पर बताया गया कि चुनौतियां भी व्यापक हैं। चुनौतियां का मतलब क्या है कि ग्लोबल साउथ के जो देश हैं, ऑब्वियसली सबकी समस्याएं हैं, और जैसे चाइना है बहुत आर्थिक रूप से ताकतवर है, भारत भी ताकतवर है, बहुत से ऐसे देश हैं जो बहुत ही गरीब हैं, तो यहां पर बहुत चुनौतियां हैं और सबके बीच में जो मतलब हम कह सकते हैं कि मत भिन्नता है, चाइना का अलग अपना विचार है, पाकिस्तान का अपना अलग विचार, यानी देशों के बीच में एकता नहीं है। तो ये भारत के लिए थोड़ी सी चुनौती होगी कि सबको एक साथ लेकर के चलना, लेकिन भारत को प्रयास करना चाहिए। यहां पर यही बात कही गई है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि भारत जैसी बड़ी उभरती ताकत आत्मकेंद्रित नहीं हो सकती है, तो ऐसे में भारत को यानी एक ऐसे भूमंडलीकरण पर बात करनी ही चाहिए जो मानव केंद्रित हो। तो ये रहा टॉपिक, आई होप समझ गए। अब आता है प्रीलिम्स के लिए माघी मेला क्या है, कल्चर का ये टॉपिक है माघी मेला, और यह क्यों पंजाब में मनाया जाता है। तो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट, इसको आप ध्यान करेंगे। तो पंजाब में मनाया जाता है, पंजाब के श्री मुक्तसर साहिब शहर में माघी मेला मनाया जाता है। और ये क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 1705 में एक युद्ध हुआ था खिदराना की लड़ाई में मुगलों से लड़ते हुए 40 सिख योद्धा मारे गए थे और शहीद हुए थे, और उन्हीं की याद में यह मनाया जाता है। ये प्रीलिम्स के लिए याद रख लीजिएगा बस, बाकी और राजनीति के लिए क्यों महत्वपूर्ण वो सब आपको पढ़ने की जरूरत नहीं। तो ठीक है, आज हिंदू नहीं आता तब भी हमने चार पांच एडिटोरियल अच्छा कर ही लिया। अब आगे पढ़ते हैं प्रीलिम्स के लिए कुछ महत्वपूर्ण न्यूज हैं जो 11 से लेकर के यानी कल तक का, आज तक का है, ध्यान रखिएगा। तो गोदावरी की एस्चुरी में बच्चों आंध्र प्रदेश में यहां पर क्या मिला है? इंडियन स्किमर, जिसे हम रेंचॉप्स आल्बिकोलिस कहते हैं, ये कहां पाया गया है? ये यहां पर पाया गया है। मतलब ये बताया गया है कि आंध्र प्रदेश की गोदावरी की एस्चुरी में जो इंडियन स्किमर है जिसका नाम है रेंचॉप्स अल्बिकोलिस, यह उसका निवास स्थान है। तो प्रीलिम्स में अगर पूछे रेंचॉप्स अल्बिकोलिस का निवास स्थान कहां है, तो गोदावरी एस्चुरी आंध्र प्रदेश, याद रखिएगा। अब इसके बाद फिर पीटी के लिए इंपॉर्टेंट है, ये जो बर्ड है ये क्या है? यह चिड़िया है, और ये आईयूसीएन यानी international union for conservation of nature की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड स्पीसीज में ये शामिल है, इसको आप याद कर लीजिएगा बस। तो ये प्रीलिम्स के लिए आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरा देखिए, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ये देखिए सफेद व्हाइट टफ्टेड रॉयल बटरफ्लाई, इसको याद रखिए, व्हाइट टफ्टेड रॉयल बटरफ्लाई, इसका नाम आप याद रखिएगा। यह एक रेयर स्पीसीज है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। केरला के कन्नूर में पाई गई है, याद रखिएगा, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट प्रीलिम्स के लिए है ये जो व्हाइट टफ्टेड रॉयल बटरफ्लाई जो केरल के कन्नूर में पाई गई है, यह प्रोटेक्टेड है किसके अंतर्गत? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की शेड्यूल टू के अंतर्गत, अनुसूची दो के अंतर्गत। तो आज आपका होमवर्क है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में गूगल करके पढ़िएगा, इसका शेड्यूल वन क्या होता है, इसका शेड्यूल टू क्या होता है, इसको आपको डिटेल से पढ़ लेना है और इसका नाम आपको याद रखना है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो ये सारी बातें हैं। इसके अलावा ये जो बटरफ्लाई पाई गई है ये 2017 में तमिलनाडु में अगस्त्य कोडम में, में भी पाई गई थी। कहां पर? अगस्त्य कोडम में भी पाई गई थी, इसको भी आप याद रख लीजिएगा। इसके अलावा 2018 में केरल के सेंट डुरेनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में भी ये पाई गई थी, इसको आप याद कर लीजिएगा, व्हाइट टफ्टेड रॉयल बटरफ्लाई। तो ये हो गया दो, आपको ध्यान में रखना। अब इसके बाद आता है उत्तराखंड में महिलाओं को नौकरियों में, सरकारी नौकरियों में थर्टी परसेंट का आरक्षण मिलेगा और यह अब कानून बन गया है, तो यह भी आप ऐसे ध्यान रख सकते हैं। इसके साथ साथ केरला में जरा ध्यान दीजिएगा, साढ़े चार हजार पेनाल्टी किक बारह घंटे में लगाए गए हैं और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड केरला ने बना लिया। यानी आप देख सकते हैं कि जितने भी केरला के प्लेयर रहे हैं, कुछ बाहर के भी प्लेयर रहे हैं, उन्होंने लगातार साढ़े चार हजार किक मारा है और उसके बाद उन्होंने गिनीज बुक रिकॉर्ड बनाया। इसके पहले ढाई हजार का रिकॉर्ड था, यह भी आपको ध्यान रख लेना है। इसके अलावा DAC gives nod to purchase indigenous defence system. तो हमारा जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था एक दिन पहले ही, जिसके अध्यक्ष रक्षा मंत्री होते हैं, उन्होंने क्या किया है, उन्होंने परमिशन दी है कि चार हजार दो सौ छिहत्तर करोड़ के रक्षा उपकरण खरीदे जाएं जो कि इंडिजीनियस यानी हमारे देश के अंदर बने हैं। तो इसमें पहला होगा हेलीकॉप्टर लॉन्च्ड नाग, जिसे हम हेलीना भी कहते हैं। तो प्रीलिम्स में हेलीना पूछ ले तो हेलीना मतलब हेलीकॉप्टर एच ई एल, ठीक है, एच ई और एल आई से लॉन्च हो गया और एन से नाग हो गया, तो हेलीकॉप्टर लॉन्च्ड नाग यानी Helina. Anti tank guided missile यानी एटीजीएम। तीसरा very short range air defence system B SHORAD, इसके बारे में मैंने आपको कुछ दिन पहले पढ़ाया था। और ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल लॉन्चर, और इसके अलावा अगला fire control system for naval ships. तो इसको आप याद रख लीजिएगा। और विशेषकर मैंने आपको कहा था कि डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के बारे में आप पढ़ लीजिएगा, मैंने कंटेंट भी आपको दिया था।
जोशी मठ के जो नागरिक हैं, तो जो उनको रिलीफ पेमेंट मिल रही वो बहुत कम मिल रही है। उन, उन लोगों का कहना है कि हमें ज्यादा पैसा चाहिए, तो ये थोड़ा सा एक इश्यू वहां पर बन रहा है, देखते हैं क्या होता है। With trade pact becoming a reality, Australia के पीएम हिंदुस्तान आने वाले हैं, तो भारत ऑस्ट्रेलिया के संबंधों पर अब आगे बातचीत की जाएगी। और भारत सरकार की यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है 2600 करोड़ रुपए का इंसेंटिव बैंकों को, जिससे कि वो डिजिटल पेमेंट को और प्रोत्साहित कर सके। तो अब आप डिजिटल इंडिया पर यह एक पहल, मतलब यह जो इनिशिएट है वो आप डाल सकते हैं कि इससे डिजिटल इंडिया में और वृद्धि होगी, ध्यान रखिएगा। Vegetable price help cool inflation, तो सब्जियों की कीमतें गिरी हैं जिसके कारण से मुद्रास्फीति कम हुई है, ये आपको बताया गया, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। Worried over use of money power in polls, ये अच्छी न्यूज है जिसको आपको इथिक्स में यूज करना है। जैसे इथिक्स में लिखा हुआ था, एक, एक प्रश्न आया हुआ था यूनिट वन से रिलेटेड कि नैतिक रूप से सक्रिय युवा राजनीति में क्यों नहीं आना चाहते हैं। सक्रिय राजनीति में जो नैतिक युवा होते हैं, जो साधन साध्य इन सब की पवित्रता में विश्वास रखते हैं, वो राजनीति में क्यों नहीं आना चाहते हैं। तो वो राजनीति में इसीलिए अब देख सकते हैं इलेक्शन कमीशन ने खुद का उस प्रश्न के उत्तर में लिखिएगा कि नैतिक रूप से सक्षम युवा राजनीति में आना नहीं चाहते हैं, जिसका एक प्रमाण है क्यों। तो पहला पॉइंट लिखिएगा, इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में, यहां लिखा हुआ, इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में एक, एक याचिका थी जिस पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई कर रहा था, तो इलेक्शन कमीशन ने अपना पक्ष रखा। इलेक्शन कमीशन ने साफ माना कि इलेक्शन में क्या है, यानी ओवर यूज ऑफ मनी एक गंभीर चिंता का विषय, सीरियसली कंसर्न्ड विषय। उन्होंने कहा कि हमने इलेक्शन एक्सपेंडिचर मॉनिटरिंग मैकेनिज्म 2010 में बिहार के असेंबली पोल से ही शुरू कर दिया, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है और चुनाव में अत्यधिक, अत्या-, अत्यधिक धन का इस्तेमाल हो रहा है। आप यहां से देख सकते हैं। तो ये आप लगा दीजिएगा, एक पॉइंट वहां पर हो जाएगा। इसके अलावा ये बहुत अच्छा रिसर्च है, ये तो मजा ला देगा आपको। इसको प्लीज आपको एक एक लाइन में बताऊंगा और एक एक लाइन आप लोगों को पढ़ना है। क्या करना है, एक एक लाइन में पढ़ाऊंगा और इसको एक एक लाइन आप लोगों को पढ़ना है। हेल्थ सेक्टर पर एक भैया मस्त रिपोर्ट आ गई, इसीलिए मैंने कहा वन लाइनर को जितना बोल दो ना। कुछ बच्चे कह रहे थे एक आध, सर थोड़ा आप इसको कम डिटेल में पढ़ाते हैं, बच्चे जितनी नीड है ना उतना ही यार, क्यों हम सारा लें। अब इसको एक एक लाइन पढ़ूं, इलेक्शन कमीशन ने ऐसा ऐसा किया, कोई मतलब नहीं, मैंने बता दिया कि इसको यूज कर लेना, बस बात खत्म, एक ही लाइन में, तो सिंपल है। अब ये है, इसको मैं विस्तार से पढ़ाऊंगा क्योंकि हेल्थ पर ऐसे पूछ रहा है, प्राथमिक शिक्षा स्वास्थ्य में पिछड़ापन, भारत के पिछड़ेपन का कारण, ऐसे बहुत से प्रश्न।
अब यहां पर आ रहा भैया, यहां पर रिपोर्ट आ रही है और इस रिपोर्ट, ये हेल्थ मिनिस्ट्री का डेटा है, सबसे पहले तो ये याद रखिएगा जिससे आपको, और जीएस टू शिक्षा स्वास्थ्य और मानव संसाधन प्लस ऐसे, ठीक है, और वे सपने जो सोने ना दे टाइप, स्वीकारोक्ति का साथ सुधार करने की निष्ठा सफलता के दो मंत्र हैं, जो आए सब में चेप दीजिएगा, ठीक है ना। अच्छा एक चीज है, आज आइएगा जरूर, कल परसों कुछ इश्यूज हो जा रहे हैं। कल मैं सच बता रहा हूं आपको बच्चों, दो बच्चे बैक टू बैक इंटरव्यू की मैं तैयारी करा रहा था। एक मतलब अभी एकेडमी से, सरदार पटेल एकेडमी से, उस लड़की को छुट्टी ही मिलती है जो है रात में, ठीक है, तो और इसीलिए उनको नौ बजे से इंटरव्यू की तैयारी का टाइम दे रखा था कल, तो मुझे सारी क्लासेस हटानी पड़ी। आज भी साढ़े नौ बजे मैंने आपकी क्लास पहले नौ बजे लॉन्च की थी, ये वाली क्लास डीडी बसु वाली, लेकिन अब उसको मैंने साढ़े नौ बजे किया क्योंकि उन्होंने कहा कि सर मुझे बीस ही मिनट मिल पाएगा, नौ बज के दस मिनट से नौ बज के तीस मिनट पर। इसके अलावा दो बच्चियां और हैं जिनको मैं इंटरव्यू की तैयारी करा रहा हूं, तो शाम का टाइम उन लोगों के साथ निकल जाता है। ये एक थोड़ा सा इश्यू है, ठीक है, लेकिन फिर भी करना पड़ेगा क्योंकि आप लोगों को भी अच्छा लगेगा कि सर रिजल्ट कितना हुआ, जितने बच्चे थे सबका हुआ कि नहीं हुआ, और ये सब वो बच्चे हैं जो मेरे साथ ही पूरी तैयारी कर रहे हैं, तो आपको भी अच्छा लगेगा कि आप सेफ हैंड में, सुरक्षित हाथ में हैं। तो बट आज क्लास होगी होगी साढ़े नौ बजे और पहला लेक्चर है, बिल्कुल मत छोड़िएगा डीडी बसु का। दो घंटे के लेक्चर है, ये मत समझिएगा एक घंटा फिर एक घंटा, एक साथ दो दो घंटे का, तीन घंटे कर दूंगा कल से। मैराथन क्लास है स्पेशल पर, लिंक अभी शेयर कर रहा हूं और लिंक यहां पर भी पिन करा रहा हूं अभी यहां पर भी, यानी इस लेक्चर के नीचे भी। अब आते हैं स्टेट सॉरी हेल्थ मिनिस्ट्री का डेटा है, मजेदार भैया, एक्यूट शॉर्टेज लिखा हुआ, इंडिया में एक्यूट शॉर्टेज है स्पेशलिस्ट डॉक्टर की। किसकी? विशेषज्ञ डॉक्टर। विशेषज्ञ का मतलब जैसे गायनेकोलॉजिस्ट हुआ, पेडियाट्रिक्स हुआ, सर्जरी का स्पेशलिस्ट हुआ, ठीक है, जनरल मेडिसिन यानी, ठीक है, स्पेशलिस्ट डॉक्टर की कमी है। अब देखिएगा कहां पर, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर यानी प्राइमरी हेल्थ सेंटर पर हम लोगों ने खूब पढ़ा है, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों पर जो विशेषज्ञ डॉक्टर होते हैं उनकी गंभीर कमी है। यानी अगर कम्युनिटी हेल्थ सेंटर पर सौ डॉक्टरों की जरूरत है, मैं ऐसे बता रहा हूं, तो उसमें से अस्सी परसेंट तो है ही नहीं, केवल बीस प्रतिशत से वो काम चल रहा है। जितने की भी आवश्यकता उनको मैंने हंड्रेड मान के तब बताया अस्सी परसेंट नहीं है। वही सपने जो सोने ना दे रट लीजिए, ठीक है। अब आप देख सकते हैं ये किसने बताया है, ये रिपोर्ट आई है रूरल हेल्थ स्टैटिस्टिक्स रिपोर्ट, इसको रट लीजिएगा, रूरल हेल्थ स्टैटिस्टिक्स रिपोर्ट।
जिसे पब्लिश किया है Union Health and Family Welfare Ministry ने। कब? पिछले सप्ताह यानी थर्सडे को। इसको याद कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है बच्चों। क्या है? पिछले थर्सडे को ये रिपोर्ट आई है, अब आप देख सकते हैं, ठीक है ना। और जो कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स होते हैं ये 30 bed block level health facilities होते हैं, यानी यहां पर 30 बिस्तरों वाला एक अस्पताल होता है, आप ऐसा मान लीजिए। और जहां पर कौन-कौन से विशेषज्ञ उपलब्ध कराए जाते हैं, सर्जरी के भी, इसको रटिएगा, गायनेकोलॉजिस्ट भी, बच्चों के डॉक्टर भी, जनरल मेडिसिन वाले भी, तो ये लोग यहां उपलब्ध कराए जाते हैं, बट इनकी एक्यूट शॉर्टेजेस को रट लीजिएगा। अब आप बताइएगा भाई, जैसे पूछते ना स्वास्थ्य देखभाल का फोकस हमारे समाज में समृद्धों के पक्ष में है, लिखिए इसको चिपका दीजिए कि रूरल हेल्थ स्टैटिस्टिक्स रिपोर्ट भी इस बात का प्रमाण है कि स्वास्थ्य देखभाल का फोकस समाज में समृद्धों के पक्ष में। क्यों? क्योंकि जो वंचितों के लिए व्यवस्था है प्राइमरी कम्युनिटी, वहां पर यह स्थिति है according to Union Health and Family Welfare Ministry. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। ओके, सर्जन की कमी कितनी है? 83%। इसके अलावा ऑब्स्टेट्रिशियन की कमी कितनी है? गायनेकोलॉजिस्ट की कितनी है? 74%। फिजिशियंस की है 79% और पेडिट जो बच्चों के होते हैं उनकी कमी 81%। अब आप देख सकते हैं, तो इतनी कमी है। अब आप इसको रट लीजिएगा, वे सपने जो सोने ना दें, जितना भी निबंध मैंने जिक्र किया उसमें रट रख दीजिएगा। और भारत में लगभग छह हजार चौसठ C H C S community health centres हैं पूरे देश में बच्चों, याद रखिएगा। और वहां पर ऐसी स्थिति है तो आप, आप देख सकते हैं। इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, यानी स्पेशलिस्ट डॉक्टर तो है ही नहीं है, इसके अलावा वुमेन हेल्थ वर्कर्स की भी बड़ी कमी है। इसके अलावा जो मिडवाइफ होती हैं उनकी भी बहुत बड़ी कमी है। तो आप देख सकते हैं ये वही सपने जो भारत को सोने नहीं दे रहे हैं। और DD Basu Indian polity lecture one शुरू होने जा रहा, दो घंटे की क्लास साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह, तो जो प्रीलिम्स पर दबा के फोकस हैं चले आए। और उसके साथ साथ सारी क्लासेस प्रीलिम्स को लेकर के एक परसेंट भी होता ना, कौन सा डायलॉग था यार कि बाजीराव की तलवार पर संदेह नहीं करते, तो वैसे ही प्रीलिम्स के लिए बहुत कुछ करने जा रहा हूं। पहले तो इकतीस फरवरी जनवरी का इंतजार, यानी इकोनॉमिक सर्वे, तो मैं इकोनॉमिक्स बेसिक से एडवांस सब कराने जा रहा हूं एकदम नए ढंग से, जैसे पिछली बार यूपीएससी वन वन चैनल पर कराया था, अब की बार यहां कराऊंगा। तो इकोनॉमिक्स कराने जा रहा हूं इकतीस जनवरी से। इसके बाद यानी ये पूरा बैच ही स्टार्ट हो जाएगा, दो महीने का, ढाई महीने। टॉप फिफ्टी चैप्टर लेके आ रहा हूं छह फरवरी को।
अब आप कहेंगे सर ये ला रहे हैं, ऐसे कह रहे हैं, तो नहीं, ये आ रहा है। हमारी टीम यानी हमारे बच्चे ही इस बार जो मेरी निगाह में अच्छे परफॉर्मर थे, प्लस के और यूट्यूब के दोनों बच्चे, उनकी एक टीम मैंने बना दी है। कंटेंट मेरे पास पहले से ही था, आप सबको पता ही होगा, टॉप फिफ्टी चैप्टर मेरा प्लस में काफ़ी हिट वो जो खंड है, सभी बच्चे उसको पढ़ने आते हैं। तो टॉप फिफ्टी चैप्टर अब वो यूट्यूब पे होगा छह फरवरी से, तो उस पर दबा के काम चल रहा है। और क्योंकि ये काम कंटेंट राइटर के भरोसे नहीं है, ये मेरे बच्चों के भरोसे है, और तो ऑब्वियस ये सफल होगा ही होगा, ये रुकेगा नहीं। उनको मैंने हर सुख सुविधाएं उपलब्ध करा दी हैं, तो अच्छे से काम इस पर हो रहा है। तो छह फरवरी से प्रीलिम्स ले लो, सॉरी प्रीलिम्स दे दो, मेंस ले लो नाम से सीरीज स्टार्ट हो रही टॉप फिफ्टी चैप्टर्स की। कौन सी? प्रीलिम्स दे दो, मेंस ले लो सीरीज, ये स्टार्ट होने जा रही है छह तारीख से। टॉप फिफ्टी चैप्टर, वही जो पचास चैप्टर मेरे हैं, जिसमें अभी तक मैंने बात नहीं की है, लेकिन स्वाभाविक है ज्योग्राफी मैं पढ़वाऊंगा सुमित राठी सर से, और हालांकि मैंने बात नहीं की लेकिन वो पढ़ाएंगे ही पढ़ाएंगे। environment टॉप फिफ्टी चैप्टर, और उसके बाद साइंस टेक मैं पढ़वाऊंगा अपने ही अंदाज में। आ, देखते हैं किससे, दो तीन लोग मेरी निगाह में हैं अनअकैडमी के ही, उनसे मैं बात करके फिर यहाँ पर लगाता हूँ, ठीक है। तो environment में और जो है साइंस में, ये ज्योग्राफी और environment में, और उसके साथ ये सारी, मतलब जिसमें ऐसा ना होगा कि मैं सारा, मैं पॉलिटी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स पूरा कंप्लीट कराने जा ही रहा हूँ, करंट अफेयर्स ये सारा मैं करा रहा हूँ, बाकी ये तीन विषय में स्पेशलिस्ट लेके आऊंगा, environment, ज्योग्राफी और उसके साथ साथ साइंस, करंट अफेयर्स, इन सब का मैं ही पढ़ाऊंगा। तो इसलिए मजा आने वाला है। तो मेरी प्रतिबद्धता में किसी प्रकार की कमी नहीं। अब क्या करें, परिस्थितियां ऐसी हो जाती हैं, घर जाना ही पड़ा, क्योंकि पिछली बार चाचा जी एक्सपायर किए थे, मैं जा नहीं पाया था। बच्चे क्या बताऊं मैं, मैं राजस्थान था उस समय, और क्योंकि पहली बार राजस्थान में कोई फंक्शन हो रहा था जिसमें पूरी भूमिका मेरी थी मेवाड़ यूनिवर्सिटी में, तो मतलब मैं जा ही नहीं पाया उनके अंत्येष्टि में। और इस बार उन्हीं की पत्नी चाची जी को अटैक आया, तो ऑब्वियस है दिल पे बड़ा भारी बोझ था। अगर मैं अंत्येष्टि में ना पहुंचता तो शायद बड़ी तकलीफ रहती। तो क्या करें, परिस्थितियां हैं, और आने जाने में गांव तीन दिन तो लग ही जाता है, फिर एक आध दिन आने के बाद हिम्मत नहीं होती, जो कि गाड़ी से आना जाना, ठीक है। तो मेरी प्रतिबद्धता पे संदेह नहीं करते, ठीक है, मेहनत करते हैं। सोनाली सिंह बलिया लिख रही हैं, सागर भारतीया, अंजू कश्यप आंसर लिखते रहेगा, शिल्पा गायकवाड़, और कौन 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 बच्चे हैं, साहिल खान, सोनम वर्मा, मोहम्मद नूर आलम, मोहम्मद नूर आलम, काजल दत्त शर्मा, निधि शर्मा, लिखते चलिएगा। वर्षा, बहुत बढ़िया बच्चे, इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग platform यूपीएससी की तैयारी अगर आप अंडर मेरे अंडर गाइडेंस में करना चाहते हैं तो अनअकैडमी प्लस और आइकॉनिक दो कोर्स हैं, ले करके आइए तैयारी करिए। और एक चीज़ और बताऊंगा, हमेशा मेंटोर अपने साथ जोड़िए। दस पाँच हज़ार रुपये के लिए अपनी तैयारी को, मुझे लगता है कि जैसे आजकल ना कई बच्चे मतलब हैं कि सर हमने ये कोर्स वहाँ खरीद लिया, ये कोर्स वहाँ ले लिया, इतने में है, आपके यहाँ ज़्यादा है, आपकी अपनी मर्जी है। लेकिन आज ये बात रखना मेरी एक जिम्मेदारी है कि देखो भैया, मेंटोर आप समझ रहे हैं ना, मेंटोरशिप बहुत इंपॉर्टेंट है। आप पढ़िए कहीं भी, लेकिन मेंटोरशिप के बगैर चल पाना बड़ी मुसीबत होगा इस एग्जाम में, क्योंकि इसमें कंपटीशन है। गुरु जब तक आपके पास नहीं है ना, जो हर क्षण आपके लिए योजनाएं बनाता रहे, ये नहीं करना, ये करना, ये नहीं करना, ये करना, ऐसा नहीं करना, तब तक मतलब मुश्किल होगा। मैं नहीं कह रहा हूँ कि ईश्वर करे कि बगैर गुरु के आप लोग सिलेक्शन पाएं, ऐसा मेरा अंदर से आशीर्वाद है। लेकिन मतलब कुछ पैसों के लिए अगर सक्षम है, अगर नहीं है तब तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर सक्षम है तो केवल कुछ पैसों के लिए अपनी फेवरेट चीज को छोड़ करके उससे कम पर कंप्रोमाइज करना मुझे नहीं लगता उचित होगा। बाकी आप सब समझदार हैं तो चल सकते हैं इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग platform अनअकैडमी पर, और यहाँ पर ऑफर चल रहे हैं अभी, आकर के आप एडमिशन लें, छूट का हिस्सा पाएं। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। जय हिंद, let's crack, God bless everyone, thank you so much. बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत आशीर्वाद। निबंध की क्लासेस परसों से आपकी कंटिन्यू हो जाएंगी यूपीएससी वाली चर्चा पर। Thank you so much.